हेलो दोस्तों स्वागत है आपका GSI QEducation के योटूब चैनल पे तो आज का लेक्चर हम लोग सुरू करने से पहले आज का ये सब्जेक्ट भारत का भुगोल जोग्रफी ओफ इंडिया सुरू करने से पहले हम एक कोटेशन को देखेंगे किसी ने कहा है कि अमीर इतने बनो कि दुनिया की हर कीमती चीज खरीद सको कीमती इतने बनो कि दुनिया का कोई अमीर समीर आपको खरीद ना सके तो हमको अमीर भी इतना ही बनना है इतना बनना है कि दुनिया की कोई भी चीज जो है वो हमारे लिए मुश्किल ना लगे हमारे लिए वो मतलब ये ना लगे कि व चुछ तुछ दूनिया का कोई अमीर-समीर व्यक्ति भी आपको खरीदना सके। औरी यह सब ऐसा करने के लिए क्या करना पड़ता है। इसके लिए मेहनद करना पढ़ेगा, इसके लिए संघर्स करना पढ़ेगा। खुद से यहां पे एक जंग लड़ना पड़ेगा और जैसे कि सोना तपता है तभी वो सोना कहलाता है सोना जितना तपता है वो उसकी पहचान होती है तो चलिए जैसा कि आप लोगों को पता है कि संगर महेशकुमर बर्णवाल की एक बहुत अच्छी पुस्ता की इसको पर्चेज कर सकते है और इस पुस्ता का डिमांड अभी ज्यादा है इसलिए मार्केट में अवलेवल नहीं है तो कुछ पैसेंस के साथ आप लोग रुके और फिर जब मार्केट में आ जाए तब पे उस चैप्टर का जो जो टॉपिक है मैं यहां पे उसको पढ़ाने का और समझाने का कोशिश कर रहा हूं बस आप लोग इस वीडियो को एक से दो बार देखिए और भी सारे सब्जेक्ट का लेक्चर अल्रेडी यहां पे अपलोड किया जा चुका है जैसे कि इंडियन हिस यह आज अपलोड हो रहा है फरस्ट एपिसोड अपलोड होगा उसके बाद से फिर इंडियन पॉलिटी हो गया मोडरन हिस्टरी मेडिएवल हिस्ट्री साइन्स एंड टेक का भी हुआ इनवारोमेंट इन इकलोजी का हुआ है फिजिक्स का अपलोड हो चुका है कि में स्ट description box में जाए लिंक के थुरू आप लोग उसको देख सकते हैं और टेलीग्राम का भी लिंक दिया गया है जिसको आप लोग जोईन कर लिजे और एक गुजारी से आप लोगों से कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब कीजि ठीक है और वीडियो देखने के बाद में आप लोगों का मुस्किल से कितना एक से दो सेकेंड लएगा लाइक करने में और पंदरा से बीस सेकेंड लएगा आपको कॉमेंट करने में मतलब अपने सुझाओ देने के लिए आपको अपना सुझाओ वहाँ पे नीचे अपने करने के लिए तो सबसे पर इसमें हम देखेंगे समानने परिजय ठीक है मतलब इसका जेनरल इंट्रोडक्शन जो है उसका उसको देखेंगे हम तो सबसे पहला प्रस्थ यह है कि भारत किस गोलार्ड यानि कि किस हैमीस प्रस्थ में अवस्तित है तो उत्री है तो आप लोग इसको रट जाईएगा क्योंकि जब तक इससे ना डेटा पुछे जाते हैं एक्जाम में और यह चुकि जटिल है कंप्लेक्स है तो इसलिए यह फसाने के लिए एक्जाम में जो कोस्टन सेटर होते हैं वो डाल देते हैं ठीक है तो इसको अगर हो सकते एक किलोमीटर है तो 233 किलोमीटर है तो 233 किलोमीटर इसका पुरुष से पच्चिम तक इसका विस्तार है और इसका देशांतरिये विस्तार यह भर्टिकल जो लाइन है यह जो भर्टिकल लाइन है वो भर्टिकल लाइन जो होता है वो देशांतरिये विस्तार होता है ठीक है मतलब पृत्वब में हम पृत्वबि नमुना जिसका बोलते हैं तो जब हम उत्तर से दक्शिन पॉल की तरफ काल्पनिक रेखा को जब खीचते हैं तो हमारा वह जो होता है técnica होती है और वहीं उसी रेखा को हम क्या करता है जब पूरब से परचिम की तरफ की बीचते हैं तो अक्षांस रेका होता है ठीक है तो यहां पर देशांतरिये विस्तार हम देखेंगे तो और सट डिग्री साथ मिनट से ले करके 97 डिग्री 25 मिनट तक यह हमारा जो भारत जो उत्तरपुर्वी गुलार्द में अवस्तित है उसका देशांतरिये विस्तार है तो पुछा जा सकते एक जाम में कि भारत का देशांतरिये विस्तार कहां से कहां तक है तो और सट डिग्री साथ मिनट से ले करके 97 डिग्री 25 मिनट तक इसका देशांतरिये विस्तार है और फिर पुछा जाएगा कि इसका अक्षांस यह विस्तार क ले करके 8 डिग्री 4 मिनट से ले करके 37 डिग्री 6 मिनट तक यह जो हमारा अक्छांसी यह इसका अब देखें कि सबसे पच्छी मोतर जो मतलब सीमा पर सबसे इंडिंग इसका पॉइंट है वो है जिसको गोर मोता के नाम से जाना जाता है यानि कि गुजराथ, एक गुजराथ में है और इसको सुदूर पच्छमी बिंदु इसको बोला जाता है, ठीक है, अब देखेंगे कि पूर्वी जो इसका सुदूर पूर्वी बिंदू कौन सा है, इसको की वीऊथू, बोलतकी वीऊथू एक जगह है जो अउनाचल पदेश में उसको वो हमारा सबसे पूर्वी पूर्वी सुदूर बिंदू है ठीक है अब देखते हैं कि हमारा उत्री सबसे सुदूर बिंदू कौन सा है तो उत्री बिंदू में हमारा है इंदीरा कॉल के नाम से उसको जानते हैं इंदीरा कॉल के नाम से जानते हैं उतरतम बिंदू और यह कहां पे सित है तो यह लगदाख में सित है ठीक है फिर देखते हैं कि इसका दक्षिंतम जो मतलब इसका दक्षिंतम बिंदु कौन सा है तो इसका देखेंगे तो दक्षिंतम बिंदु यह है कि कन्या कुमारी जिसको केप कौमोरीन के नाम से जानते हैं लेकिन याद र देखते हैं कि भारत का सबसे दक्षिंतम बिंदू जो इसमें भूमी का जिक्रना किया गया हो तो वो हमारा इंदिरा पॉइंट है कहां पे है तो अंदमानें निकोबार्दीव समू में है ठीक है अब हम कुछ देख लेते हैं कि तट रेखा टोटल जो है भारत की तट रेखा कि लंबाई जो है 7516.6 किलो मीटर है ठीक है और फिर हम देखते हैं कि भारत और अफगानिस्तान अफगानिस्तान से भारत की मतलब सबसे छोटी बाउंडरी लगती है जो 106 किलो मीटर है उसके बार से फिर हम देखते हैं कि भारत और चीन की जो मतलब बाउंडरी लगती है वो 3488 किलो मीटर है भारत से नेपाल की जो बाउंडरी लगती है वो हमारा 1700 किलो मीटर है भारत से भूटान की जो हमारी बाउंडरी लगती है वो 699 किलो मीटर है और फिर भारत से मैंमार की जो मैंमार की जो बाउंडरी लाइन लगती है वो हमारा 1643 किलो मीटर है और सबसे ब किलोमेटर ठीक है 496 किलोमेटर और हाँ यह पूरव से जो पच्छिम से पूरव तक का जो टोटल पूर्व से पच्छिम का विस्तार है वह 2923 किलोमेटर है वहीं उत्तर से दक्छिन का विस्तार जो है वह 3214 किलोमेटर है ठीक है तो इसको आप लोग लिख करके भी याद कर स हैं यहां पर आप लोग नीचे देकh सकते हैं कि पाक जल संदी है पिर यहां परे बिष्टी से भारत का विश्व में कौन सा अस्थान है तो सातवा अस्थान है पर्थम अस्थान पर कौन है आप लोग कॉमेंट सेक्षन में इसका जवाब लिखिए नेग्स देखते हैं कि भारतिये भूभाग का विश्थार जो है वो पुर्व से पच्चिम 2930 किलो मेटर त कितना है भारत का छेतफल 20 के कुल छेतफल का कितना भाग है तो 2.4 परसेंट है भारत का अक्छांसी ये बिस्तार क्या है यानि कि लैटिट्यूड लैटिट्यूड का मतलब वहीं आपको पच्चिम से पूरब की तरफ यानि कि ये जो रेखाएं है आप देखिएगा गलोब या फिर मैप में देखिएगा तो ये रेखाएं लेटी हुई है इसी का इसी लिए ट्रीक हो गया लैटिट्यूड यानि कि लेटी हुई रेखाएं जो है वह क्या हो गया वह आपका अक्छांसी ये अक्छांस रेखा हो गया तो भारत का अक्छांसी ये बिस्तार क्या है त तो वो 8 डिगरी, 4 मिनट से ले करके, 37 डिगरी, 6 मिनट तक है, ठीक है, उतरियक छांस के मद्ध है, और देशांतर रेखाएं क्या है, निर्धारित करती है, वो समय योम अवस्थिती को निर्धारित करती है, नेक्स देखते हैं, करक रेखा भारत को कितने राजिस से होकर तो भारत के राज जिन से करक रेखा होकर गुजरती है तो गुजरात है गुजरात के बाद फिर राजस्थान आ जाता है राजस्थान के बाद में आप लोग मैप को इमेजिन कीजिए मन में मैप को इमेजिन कीजिए तब से समझ में आएगा और याद हो जाएगा हमेशा के तो एक बार फिर से मैं recall कर रहा हूँ, सबसे पहले गुजरात है, फिर राजस्थान है, फिर मद्यपरदेश है, फिर उसके बाद चतिसगर है, फिर उसके बाद से जारखंड आता है, तब पच्छिम बंगाल आता है, फिर उसके बाद से तिरपूरा आता है, फिर मिजोरम आत है फिर पचिम बंगाल है फिर तीरपुरा है और लश्ट्मे क्या है मिजोरम है नेक्स देखते हैं कि भारत को लगबग दो बराबर भागों में कौन सायक रेस्ट करता है तो सहे श.च्छाश करक रेखा बोलते हैं यानि कि इसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नाम से जाना जाता है तो साहे तेश्डिडी उत्री अक्षांस भारत को लबग दो बराबर भागों में बाटता है ठीक है और यह याद रखिए कि साहे तेश्डिडी दक्षनी अक्षांस को हम लोग मक्कर रेख बोलते हैं कि ट्रॉपिक ऑफक्री कोन बोलते हैं उसको अंगरेजी में ठीक है ओआक निक्स दि colderफिडी बबिंदू जो गोर्मोंता या निकि जो गुजरात में बप्ल्साया थालत सबसे पहले सुर्ज भारत में दिखाई कहां देता है तो सबसे पहले हमको सुर्ज दिखाई देता है उनाचλα torch명 पर देश में गर मान के चलीए मान के छे बजे अगर सुर्ज का उदय हो रहा है तो वहीं आपको अगर सुर्योदय देखना है तो आपको गुजरात में कितने बज़े होगा आठ बज़े होगा आठ बज़े सुर्योदय वहाँ पे होते हुए दिखाई परतीत होता है तो यह दो घंटे का उसमें अंतर है ठीक है भारतिये मानक समय रेखा यानि कि इंडियन स्टेंडर्ड टाइम लाइन ulhavat के निकट मिर्जा पूर से होकर गुजरती है मिर्जापूर से कुछ याद आल वह था इंटर्टेंवर्ड में लेकिन ये इससे आप आपको उपस किजिएगा और ये चीज आपको ओफिसर बनाएंगी ठीक है नेग्स देखते हैं कि भारतिय मानक समय जो है IST है एवं Greenwich का माध्यका जो समय में कितने घंटे का अंतर होता है तो साधे पांच घंटे का अंतर होता है जिसको GMT के नाम से जानते हैं GMT आप लोग फोन में भी कभी के भी देखते होईएगा जब आप लोग क्लॉक सेट करते हैं तो वहां भी GMT आता है तो वहां पर 5.30 मिनिट ऐसे करके लिखा रहता है ठीक है तो यहीं मानक समय तथा ग्रीण वीच जो है ग्रीट यो लंदन में इस्तित है यह जो कहां पर इस्तित है तो लंदन में इस्तित है ठीक है तो माध्य समय GMT में कितने घंटे का अंतर होता है तो 5.5 घंटे का अंतर होता है यदि भारतिय मानक या म्योतर यानि कि इंडियन स्टेंडर्ड मेरेडियन पर मध्यायन है तो 120 डिगड़ी पुर्वी देशांतर पर अस्थानिय समय डाई वजे अपराहान होगा ठीक है तो नेक्स देखते है भारत का सुदूरस्त दक्षिनतम बिंदू यानि कि सावथर्ण मोश्ट पॉइंट कौन सा है सुदूरस्त दक्षिनतम बिंदू कौन सा है तो इंडिरा पॉइंट है ठीक है नेक्स देखेंगे कि इंडिरा पॉइंट जो कहां पे है वो ग्रेट निकोबार द्वीप ग्रेट निकोबार आईजलेंड पे इस्तित है भारत का एक मात्र जिला भारत का एक मात्र जिला कौ राजियों को असपर्स करती है, तो ये कौन सा जिला है, तो सोन भद्र है, वो योपी में है, ठीक है, नेक्स देखते हैं हम लोग कि भारतिये मानक समय, यानि कि जो साथे 82 डिग्री लाइन है, वो पांच राजियों, यानि कि उत्तरपर्देश, मध्यपर्देश, छतिसगर् के गुजर्ती है, साथे 82 डिग्री जो देशांतर रेखा है, वो कहां से हो करके गुजर्ती है, तो आप लोग मैप में एक बार इमेजिन कीजिए, कि हम लोग उत्तर से दक्षिन की और चलेंगे, ठीक है, चोकि देशांतर रेखा तो उत्तर से दक्षिन की तरफ खीची देखा को देशांतर रेखा बोलते हैं तो फिर उसी कनुसर हुनों साहे 82 डिग्री देखेंगे कि कहां से किस राज से होकर के गुजरती है तो भारत के पांच राजों से होकर के गुजरती है तो कौन-कौन से राज है तो इमेजिन कीजे मैप में सबसे पहले यूपी आता है उपर से नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं धान रखेगा उपर से नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं तो सबसे पहले यूपी है फिर उसके बास से मद्ध परदेश है फिर उसके नीचे 36 गड़ाता है फिर उसके नीचे उडिसा का कुछ भाग ड़च कर जाता है और सबसे नीचे आंधर पर्देश आता है वहीं से होकर कि 62 डिगरी गुजरती है नेक्स देखते हैं कि भारत का राजनीती मानचीतर में क्या-क्या है तो यहाँ पर लद्दाक जो हमारा एक मतलब एक स्टेट यूनियन टेटरी बना है जम्मु कस्मीर है हिमाचल परदेश है उत्राखंड है, पंजाब है, हरियाना है यहाँ पर राज्यों का नाम दिया गया है तो आप लग इसको एक बार देख सकते हैं ठीक है और फिर यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि यह करेंट अफेर्स का एक यहाँ पर और नगर हवेली तेथा दमन वा दिव दोनों केंदर सासित परदेशों का बिलय विध्यक जो था वो ओर्डिनेंस था कितना दौजर उननीस के माध्यम से उपजुक्त दोनों केंदर सासित परदेशों का बिलय कर दिया है यह पुनर गटन 26 जनवरी 2020 से परभावी है मतलब कि अब तक तो लागू हो चुगा है अब यह नए केंदर सासित परदेश का नाम दादराव नगर हवेली तथा दमन वा दिव होगा और इसकी राजधानी कहा होगी तो दमन होगी ठीक है नेक्स देखते हैं कि देश के चतूर्दिक अंतिम सीमा बिंदू मतलब वहीं आपको रिकॉल करने के लिए हाँ पे दिया गया है सबसे उतरतम बिंदू क्या है तो इंदरा कॉल है कहां पे है तो लद्दाख में है दक्षिंतम बिंदू कौन सा है तो इंद्रा पॉइंट है ये कहां पे है तो ग्रेट निकोबार दूइप में है बिन्दो गुष्भार्मोटी के नाम से जानते है तो गुज्रात में है धुर्वी बिन्द। अरुनाचल पर्धिस में है जगा का नाम की बिथु है मुख्य भूमी का दक्षिंतम बिंदू कौन चा है तो कन्या कुमारी में पढ़ता है और कन्या कुमारी में वहीं 8 डिगरी 4 मिनट उत्री एक्षांस तमिल नाडू ठीक है नेक्स देखते हैं कि हिमाले की कुछ जो पर्वत पर्मुक पर्वत स्रेणियों का उत्तर से दक्षिन का क्रम है यानि कि उत्तर से दक्षिन की तरफ जो पर्वतों का मतलब स्रेणियों का जो क्रम है वो क्या है तो यहां पर देखेंगे तो कारा कोरम है लद्दाक है जासकर ह स्पिर यदि-वालत से नेक्स्त देखते हैं कि भारतीय मानक समय रेखा यह मकर्क पर एक कर्क एक दूसरे और च्छतिसगर ऐे वह भारत की मुख्य भूमी की तटीय लंबाई कितना है तो मुख्य भूमी का तटीय लंबाई जो है वो 6100 किलो मिटर है मैनमार की सरवाधिक सीमा किस भारतिय राज को असपर्स करती है तो उनाचल परदिस को असपर्स करती है जन संख्या की दिश्टी से भारत का विश्व में क पीशे छोड़ करके भारत विश्व की सबसे अबादी वाला देश बन जाएगा तो जन्संख्या पर नियंतरन आवस्यक है ठीक है नेक्स देखेंगे हम कि असम की सीमा कुल कितने राजियों आम के इंदर सासित परदिशों को असपर्स करती है एक और यहां पर करेंड का कोस् रोस दीव नील दीव और हैबलोग दीव का परिवर्थित नाम क्या है तो रोस दीव जो है उन्नेता जी सुबास चंदर बोस है नील दीव जो है वो सहीद दीव है और हैबलोग दीव जो है वो सवराज दीव है इसको याद करने का मैं एक छोटा सा मतलब कुछ भी टिकड करके इसको याद रखा जा सकता है तो जिसि कि मैंने बनाया है इसको याद रखने का तरीका रौस बोस ऐसे बहुत है यान कि शाइट हो गया है तो इसे आप लोग याद कर सकते हैं जो जो शाहीत होता आ रहे लोग आश्याराजूना यानि और बहुत भारत कि अन्टूराजक्श सेफन और बहुत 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 होता मैं उस्कों कि स पहुत कर कि करने तो पाक जल डमरू के द्वारा प्रितक होता है यह आप लोगों को मैं दिखा देता हूं कहां पर है यह पाक जल संदी यह देखिए मैं जूम कर रहा हूं यहीं है पाक जल संदी यह सिरलंका से अलग करता है ठीक है चलिए यह आप लोगों ने देख लिए चलिए नेक्स फिर पिर चलते हैं भारत के कौन से राज तीन और संतराष्टे सीमाओं से गी रहे इसका तो आंसर नहीं दिया गया है आप लोग कॉमेंट बक्स में बता सकते हैं लेकिन इसका अंसर होगा सिक्केम ठीक है और नेक्स देखते हैं यहाँ पर नेक्स है कि भारत के महतपुन चैनल ठीक है महतपुन चैनल कौन कौन से है तो नाइन डिग्री जो चैनल होता है वो लक्ष द्वीप और मीनिकाय के मद्ध होता है एट डिग्री जो चैनल है वो मालद्यूब और मीनिकाय के मद्ध का है ग्रेट या महान चैनल जिसको बोलते ह वो सुमातरा निक इंडोनेसिया और निकोबार के मद्द है पाक इस्टिर्ट जो है वो जल डमरू वो भारत और सिलंका के मद्द है माहिम क्रीक जिसको निवेसिका के नाम से जानते एक पतली सी निवेसिका है मुंबई नेक्स्ट है कि कच की जो खाड़ी हो पच्मी गुजरात में है खंबात की खाड़ी पुर्वी गुजरात नर्मदा और ताप्ती का मुहाना है लक्षद्वी सागर जो है वो लक्षद्वी पर मालाबार टट के मद्द है मननार की जो खाड़ी हो दक्षिन पच्षिम तमिलनाडू और सिरलंका के मद्ध है कोको एस्टिडल डमरू मद्ध जो है वो कोको द्वेप मैयनमार और उत्री अंडमान के मद्ध है डंकन पास जो है वो दक्षिनी अंडमान और लगू अंडमान के मद्ध है दस डिग्री जो चैनल है वो अंडमाल और निकोबार के मद्ध है नेक्स देखते हैं कि विभिन देशों के साथ भारत की अंतराश्ट्री ये सीमा की लंबाईयों संबंध राजयों के अंदर साथ से परदेश इसको मैंने पहले भी एक थोड़ा बहुत ओवराल इसका रिकॉ जो है वो बंगलादेश के साथ करता है ठीक है और बंगलादेश का जो सीमा रेखा का जो नियधारन करने वाली लाइन को क्या बोलते हैं तो रेड किलिफ बोलते हैं और सीमा से संबंधित भारतिये राज के इंसासित परदेशयों मुन की संख्या जैसे कि ये और फिर असम आता है दो में देखेंगे चीन के साथ हमारी जो भारत की बाउंडरी लाइन है वो 3488 किलोमीटर की सीमा साजा करती है और सीमा रेखा का जो निर्धारन जो करता है वो मैक मोहन रेखा करता है इससे भी पांच हमारे राज और केंसासित राज टच करते हैं जैसे क लद्दाक हो गया हिमाचल पर्देश हो गया उत्राखंड हो गया सिक्किम हो गया और नाचल पर्देश हो गया नेक्स देखेंगे कि पाकिस्तान जो पाकिस्तान के साथ हमारी जो बाउंडरी लाइन है वो 3323 किलोमीटर सेयर करती है और इस जो शीमा रेखा का जो निर्धा रेड क्लिप के नाम से जाना जाता है ठीक है तो ये भी सीमा पांच राजियों के साथ ये साजा होता है जैसे कि गुजरात है राजस्तान है पंजाब है जमु कास्मीर है और लद्दाक है नेक्स देखेंगे नेपाल के साथ 1751 इसके बीच लाइनिंग का जो नियधारा नहीं किया गया क्योंकि हिमालय परवत है और नेपाल से वैसे भी कोई हमारा डिस्प्यूट नहीं है वो अभी ततकाल सीनोरियों में चल रहा है तो वो थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स है तो उस पच्छिम बंगाल, सिक्किम और उत्राखंड फिर मैंनमार की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो बाउंडरी लाइन है तो 1643 किलोमीटर है भारत में और भारत के चार राज्यों की सीमा जो है इससे लगती है जैसे उनाचल परदेश, नागा लैंड, मिजोरम और मनीपूर अब बात करें भूटान की तो भूटान में 699 किलोमीटर का बाउंडरी लाइन टच करता है और यहाँ पे जो राज्य जो लाइने टच करती है राज्य की वो पच्छिम मंगाल है, सिक्किम है, उनाचल परदेश है, अस्सम है नेक्स देखते हैं कि अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की जो लाइनिंग टच करती है वो 106 किलोमीटर टच करती है और अफगानिस्तान और भारत के बीच जो लाइन है उसको दुरंड रेखा के नाम से जाना जाता है और अफगानिस्तान के साथ मात्र एक ही हमारे देश का जो राज है कि इंसासित राज है वो लद्दाक जो है वही टच करती है जिसको हम लोग P.O.K. के नाम से जानते हैं ठीक है पाक अधिकरित कस्मीर अब मैंक मोहन रेखा का थोड़ा से इतिहांस जान लेते हैं कि क्या है मैंक मोहन रेखा तो अंग्रेजों के सासन के दोन भारत वचीन के मद्य उत्तर पुरू में यह सीमा रेखा 27 सप्रल 1914 को निधारित की गई थी जिसे मैक मोहन रेखा कहा गया इस नमाकरान में सर हैंडरी मैक मोहन के नाम पर किया गया बर्स 1914 में हुए सीमला समझोते में इसे दोनों देशों ने सीमा रेखा के रूप में सुविकार किया था नेक्स हम रेड क्लिफ की बात करते हैं तो बीभाजन के पस्चात 17 अगस्त 1947 को भारतव पाकिस्तान के मद्य निधारित की गई सीमा रेड क्लिफ के नाम से जानी जाती है इस रेखा का ने धारन बौडर कमिशन द्वारा किया गया था इस कमिशन के अध्यक्श सर सिरिल रेड क्लिफ थे इन ही के नाम पर इस सीमा का नाम रेड क्लिफ रखा गया था नेक्स देखते हैं कि कारा कुरम सिलनी को उच्छ एसिया की रीड यानि की बैक बोन आफ हाई एसिया के नाम से जाना जाता है यहाँ पर नेक्स टॉपिक हम भारत एक द्रिश्टी में यानि की भारत का जेनरल इंफॉर्मेशन हम फटाफट देख लेते हैं तो भारत देश का नाम क्या है तो भारत है अन्य नाम इसका जैसे की अर्यावर्ट के भी नाम से इसको जाना जाता है जंबुद्यव के नाम से जाना जाता है भारत वर्ष के नाम से जाना जाता है हिंदुस्तान है और इंडिया के नाम से भी जाना जाता है उत्री अक्छांस से लेकर के 37 डिगरी 6 मिनट उत्री अक्छांस तक ही है अब समझ में आ गया अक्छांस रेखा क्या है एक बार फिर से रिक्वाल करवा दूँ और ए अक्छांस रेखा जो है वो पच्चिम से पूरब की तरह जो काल्पनिक रेखा खीची गई है उस एक हम लोग अक्छांस रेखा के नाम से जानते हैं ठीक है देशांतर ये बिस्तार जो है उसका 68 डिगरी 6 मिनट पूरबी देशांतर से लेकर के 97 डिगरी 25 मिनट पूरबी देशांतर तक है देशांतर रेखा किसे करते हैं फिर से रिकॉल करवा देता हूं मैं जो कि इसमें बहुत confusion होता है यानि यहां तक कि मेरे को भी confusion हो गया था तो नर्थ पोल से साउथ पोल की तरब खीची गई पृत्वी परो कालपिंक लेखाओं को देशांतर रेखा करते हैं और भारत की जो जै मितियाकार की अगर बात करते हैं यह चतुस कोणी है ठीक है इसक साथे 82 डिग्री जो है पुर्वी देशांतर भारत के पांच राज्यो यूपी मद्द परदेश चतिस गड़ उलसे उमांद परदेश से होकर गुजरती है और साथे 82 डिग्री पुर्वी देशांतर जो ग्रिन विच जो हमारा मतलब मानक समय है वो और हमारा करक रेखा कहा आप एक जगर मिलती है तो 36 गड़ में एक दूसरे को काटती है यह भी याद रखने वाली बात है भागोलिक विस्तार की अगर हम बात करें तो लंबाई उत्तर से जो दक्षिन तक की लंबाई हो वो बती सो चौड़ाई की अगर हम बात करें तो पुर्व से पच्छिम की और जो चौड़ाई है वो 2923 किलो मेटर है अस्थलिय सीमा की केवल बात करें हम तो अस्थलिय सीमा 15106.7 किलो मेटर है और जलिय सीमा की बात करें तो 4516.6 किलो मेटर है और प्रादेशिक जल सीमा की अगर बात करें तो समुद्र टट से 12 समुद्री मिल यानि कि समुद्र ट से बारट 12 नौटिकल मिल के नाम से जिसको जाना जाता है वो प्रादेशिक जल सीमा है ठीक है नेक्स देखते हैं कि सनलगन छेतर जो है वो प्रादेशिक जल सीमा से आगे 24 समुदरी मिल तक है अनन्य आर्थिक छेतर जिसको SCZ के नाम से बाना specific economic zone जिसको बला जाता है SCZ वो है सनलगन छेतर से जो है वो आगे 200 समुदरी मिल तक ठीक है और भारत की जलवायू जो है वो कैसी है तो मौनसूनी जलवायू है छेतरफल की द्रिष्टी से अगर देखें तो 32,87,479 किलोमेटर है जो 2015 में यह मापा गया है और 2011 की जनगनना का नुसर और 2011 की सेंसर का नुसर देखते हैं तो 32,863 किलोमेटर है छेतरफल की द्रिष्टी से विश्व में अस्थान इसका है सात्वा और कुल जनसंक्या है जो है वो विश्व की कुल जनसंक्या का 17.5% है और कुल जनसंक्या जो है एक अरब 21 करोड आठ लाग 4,977 है ठीक है यानि कि 121 करोड आप लोग ऐसे बोल सकते हैं जनसंक्या की द्रिष्टी से विश्व में अस्थान जो है वो है द्वितिये और पर्तम अस्थान पे अभी वी चिन बरकरार है नेक्स देखते हैं कि पुरुष जनसंक्या जो है वो 63 करोड 32,70,258 है महिला जनसंक्या की अगर हम बात करते हैं तो 58,75,84,719 है और ग्रामी जनसंक्या की बात करें जो कि सबको पता है कि भारत की आत्मा कहा निवास करती है तो भारत की आत्मा गाउं में निवास करती है चलिए ये तो थोड़ा बहुत कुछ अलग हो गया लेकिन चलिए यहां पर मेंट टॉपिक पर आते हैं तो ग्रामेंट जनसंख्या जो है 83.37 करोड है यानि कि टोटल जनसंख्या का 68.8 करोड और वहीं सहरी जनसंख्या की बात करें हम तो 37.71 करोड है यानि कि यानि कि जो परसेंटेज में अगर देखेंगे टोटल जनसंख्या का तो एक 31.16 परसेंट है 10 की जनसंख्या ब्रेदी दर जो है वो 17.64 परसेंट है ठीक है 2001 से लेकर यह 11 तक के बीच लेंगा नुपाद जो है यानि कि सेक्स रेशियो जो है वो 943 परती हजार पुरुसों पर है और सिशू लेंगा नुपाद है वो 918 परती हजार पुरुसों पर है जन संख्या घनत्व की बात करें यानि कि परती किलोमेटर में कितने एक किलोमेटर में कितने लोग यहाँ पे रहते हैं तो 382 वर किलोमेटर 382 लोग रहते हैं एक किलोमेटर के अंतरगत में ठीक है नेक्स देखते हैं यहाँ पे कि कुल सक्षर्ता है 74.04% पुर्सो की सक्षरता जो है वो 82.14% मेला सक्षरता है 65.46% और अनुसुचित जाती की संख्या जो है वो 20 करोड 13,78,086 है यानि ये कुल जन संख्या का 16.6% है याद रखिएगा 16 बोला हूँ 16 यानि की 16.6% है अनुसुचित जन जाती की जन संख्या की अगर बात करें तो 10 करोड 42,184 जो लोग है वो कुल जन संख्या का 8.6% जो है वो अनुसुचित जन जाती में की संख्या है राज्यों की संख्या की बात करें हम तो 28 है पहले 29 हुआ करता था और किंद सासित परदेशों की बात करें अभी बर्तमान में तो किंद सासित परदेशों की संख्या जो है वो 8 है पहले कितनी थी तो पहले 9 थी परवतिय चित्र का अगर भी स्तार का बात करें तो 10.7% है पहारी चित्र का भी स्तार करें तो 18.6% है और पठारी चित्र का भी स्तार करें तो 27.7% है मैदानी चित्र का भी स्तार की बात करें तो 43.9% है करक रेखा परिस्तित आर्ष्ट राज अब करक रिखा पर इस सित हम देखेंगे कि आठ राज कौन सा है वहीं कि साड़े 30 डिग्री उत्री अक्छांस को हम लोग करक रिखा के नाम से जानते हैं तो इसमें कौनकों से राज्य सामिल है तो गुजरात है राजस्तान है मद्य पर्देश है चतिसगर है जारकंड है पच्छिम मंगाल है तिरपूरा है ओम मिजोरम है द्यूपा की संक्या बारा सोवार्ट है निर्जन सहित अंतराष्टिय सीमा से सनलंग्न राज यक्यंद सास पर्देशों की संक्या 18 है तेल सुधन सलाओं की संक्या जो है वो 23 है राष्ट्रिय राजमार्गों की संक्या जो है वो 266 है बड़े बंदरगाहों की संक्या जो है वो 13 है राष्ट्रिय पसु यहां का भाग है भारत का और इसका बैग्यानिक नाम जो है वो 15 टाइग्रेस राष्ट्रिय बिरासित पच्व के रूप में हम हाथी को मानते हैं राष्ट्रिय पक्षी के रूप में हम लोग मोर को जानते हैं इसका मोर का बैग्यानिक नाम है पावो की स्टेटस राष्ट्रिय ब्रिक्स की बात करें तो वर्गद है बैग्यानिक नाम है फाइकल बेंगा तो जनगन अमन है जिसके रचाइता रविन्दना टैगोर है और राश्ट्रिय गीत की बात करें तो वंदे मात्रह में रचाइता बंकिम चंद चटर जी है राश्ट्रिय भासा की अगर बात करें तो हिंदी है राश्ट्रिय लीभी की बात करें तो देवनागदी है राश्ट चलिए जीव जो है गंगा डॉल्फिन प्लेटी निस्टा गेंगेटी का है ठीक है नेक्स देखते हैं कि पुदुचेरी का भौगोलिक विस्तार तमील नाडो कराईकल केरल माहे एवं आंदर पर्देश यनम राज्यों में इस्तित है ठीक है चलिए आज की लेक्चर में इतना ही पिर मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट एपिसोड में और आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को देखा है तो और नए है तो सब्सक्राइब कर लिए वेल आइकन को प्रेस कर देजे और बहुत मेनत लगता है वीडियो बनाने में बस आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट कर देंगे तो हम मेरे लिए वहीं आपके तरफ से रिवार्ड होगा और आप लोगों के लिए मैं जो मतलब आप लोगों के लिए मैं अपने पूरी को सीज करूंगा ताकि अच्छा से अच्छा आप लोगों की भी प्रीपरेसन हो और हाँ इस वीडियो को आप लोग प्लीज अच्छा लगेगा तो आप लोग सेयर कर देना ठीक है चलिए और हाँ मेरे से जुडने के लिए अगर मैं लिंक दे दूगा मैं सोचल मेडिया पे मेरे से जुडने के लिए मैं लिक नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में दे और यह जीए साइक्व एजुकेशन को इतना सारा सपोर्ट और इतना सारा प्यार देने के लिए हलो दोस्तों स्वागत है आपका जीए साइक्व एजुकेशन के योटूप चैनल पे तो आज का एपिशोड सुरू करने से पले हम हर बार की तरह एक अच्छा सा कोटेशन देखेंगे तो कोटेशन यहीं है कि आपकी किस्मत में वहीं इनसान बनना लिखा है जो आप बनना चाहते हैं मतलब कि आप वहीं इनसान बनोगे जो आप बनना चाहते हैं अगर आप अभी का टाइम जो एकजाम का टाइम एकजाम आने वाला है अगर आप सो करके निकालोगे तो एक जाम तो निकलने से रहा, एक जाम तो कभी निकलेगा नहीं अगर आप जग करके मेहनत करोगे, संघर्स करोगे और एक officer की तरह आप तैयारी करोगे तब एक आप officer बन जाओगे, आप एक अच्छे अधिकारी बन जाओगे तो ये quotation जो है, मतलब कि आपकी किस्मत में वहीं इनसान बनना लिखा है जो आप बनना चाहते हैं depend on your thoughts, आप कैसा सोचते हैं अगर सोचते हैं कि नहीं, आज आलस आगे, आज नहीं पढ़ना है और क्या हुआ कि छोड़ दिये, जैसे कि यहीं वीडियो मैं record कर रहा हूँ अगर ये वीडियो आपको देख रहे हैं और फिर पता मन में आया कि छोड़ो भाई, छोड़ देते हैं क्या फायदा देखने से, और बीच में ही आपने इसको escape कर दिया हो से कहीं इसी में से प्रस्तना आपके exam में आ जाए और आते हैं, जो चीज हम लोग छोड़ते हैं न, exam के लिए कि अरे इबाद में पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, परसो पढ़ लेंगे वहीं चीज एक exam में आ जाते हैं तो वहीं किस्मत में भी लिखा जाता है, जो आप बनना चाहते हैं यानि कि यह आपके कर्म के उपर depend करता है, कि आप कैसा कर्म करते हैं अगर अच्छा कर्म किजिएगा, तो अच्छा बनिएगा, और बुरे कर्म करने पे तो फिर वहीं उसका परिणाम क्या मिलेगा वहीं बुरा मिलेगा, बोए, पेंड, बभूल का आम कहां से पाए तो वहीं वाली बात है, ठीक है, तो यह इस quotation यह बहुत ही अच्छा quotation था तो आई होप आप लोग तुरा सा motivate हुए होंगे, तो चलिए अब काम की बात करते हैं कि जैसे कि पता है कि NCRT सार संग्रा का यह जोग्राफिक एपिसोड चल रहा है, एक एपिसोड को मैंने अप्लोड कर दिया है उसको अगर देखना चाहते हैं, तो प्लेलिस्ट में जाइए, या फिर डिस्किप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है, उसके थुरू आप जा करके देख सकते हैं यह जो NCAT का सार संग्रा चल रहा है, इसमें 6 क्लास से लेकर के 12 क्लास तक के जो भी इंपोर्टेंट प्रस्ट जो पूछे जाते हैं एकजाम में और जो एकजाम में पूछे जाने की संभावना है, उन सारे प्रस्टों को इसमें कवर किया गया है यह जोंतर रहा हैं, और भी سबजिक्ट का आपको देखना है, तो प्लेलिस्ट में बहुत जैसे कि की में इंडियां हिस्ट्री में जैने, भी अपलोड किया जा चुका है, पॉली का भी अपलोड किया जा चुका है, इसके बास हो Qian Viie Rem pair and ecology, यानि की लग बग बग हर एक सब्जेक्ट का वीडियो को अफलोड किया जा चुक्क है आप लोग प्ले लिस्ट में जाई और देख लीजे ज्यादा टाइम नहीं लएगा मुस्किल से मेरा जो वीडियो होता है मैं मास्टर वीडियो यह ज्यादा बड़ा वीडियो बनाने में मैं पिश्वास नहीं र लिए यह पाएगा तो अधिएंसान खा नहीं सकता ना एक बार ज्यादा खाएगा तो क्या होगा टाइजेशन नहीं हो पाएगा सेम पढ़ाई का भी और फिर भी यह तो हमारा दिमाग है ना तो ज्यादा चीज को यह लोट नहीं ले पाएगा ना इसलिए हम कोशीस कि 60 वीडियो बनाए 20 से 25 मिनट का होगा जादा से जादा 30 मिनट का हो सकता है जिसमें एक या दो टॉपिक हम लोग कवर कर पाएंगे ठीक है उससे क्या होगा आप उसको अच्छे से समझ पाईएगा और हाँ एक और इंपोर्टेंट बात वीडियो अगर आप लोग देखना तो लास्ट तक जरूर देखिएगा होसा है कि इसी में से प्रस्ट एक्जाम में आ जाए और मेरे से परस्टनली जूडने के लिए आप लोग सोसल मेडिया के थ्रू जूड सकते हैं जिसका मैं लिंक नीचे डिस्किप्टन बॉक्स में दे दूँगा और कॉमेंट में भी उसको पीन कर दूँगा ठीक है तो ये इंडियान जोगरफी का ये हमारा दूसरा टॉपिक है पहले टॉपिक में हम लोग भारत का सम्मानने परीचा है और भारत का जो लगबग जेनर इंट्रोडेक्शन है जैसे कि भारत की जन संक्या कितनी है भारत का छेत्रपल क इतना है बात में कितने राज है कि इंड्रे कितने किंद्शाशित राज हैं ये सबके बारे में पिछले वीडियो में बताया जा चुका है तो आज का टॉपिक हम लोग शुरू करते हैं भातिक बीभाजन यानि कि फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया भारत का जो बातिक बी वीडियो देख लिजेगा तो क्या होगा हमेसे के लिए याद हो जाएगा ठीक है और यह आपके BPSC जो 66 में BPSC का प्री में भी फायदे मन्द होगा UPSC के एकजाम में भी यह फायदे मन्द हो सकता है NTPC का, Railway का उसके बाद से फिर आपका ESI Enforcement, Sub Inspector, बिहार दरोगा, बिहार पुलिस जितने भी Any Other Competition Examination है जिसमें GS पूछे जाते हैं उसमें यह Benefit सावित हो सकता है चलिए चालू करते हैं आज भौतिक विभाजन, Physical Division में क्या है, कौन से महत्पुन प्रस्न है तो पहला है कि भारतिय उप महाद्विप मुलता किस भुखंड का भाग था, तो गोंडवाना लेंड का भाग था भारत में उपलब्ध पाराचुंबकिये परिणामों, जैसे पारामैगनेटिक रिजल्ट्स से संगेत मिलते हैं प्राचीन काल में भारतिय भूखंड उत्तर दिशागी और बिस्ताफित हुआ है भूगार्विक संरचना यानि कि जियोलोजिकल स्ट्रेक्चर की द्रिश्टी से भारत के मुक्यता तीन भागों में विभाजित किया गया है तो तीने भागे कौन-कौन से हैं तो हिमालई परवतिय चेतर हैं उसके बाद से उत्तर का मैदानी भाग है दक्षिन का प्राइदीप ये पठार है नेक्स देखते हैं कि हिमाले के समनांतर संरचनात्मक भाग तो वलियों की तिवर्तत था निर्माण आयू के अधार पे इसको चार भागों में बाटा गया तो एक में है सबसे पहले है ट्रांस हिमाले जिसको तिवत का छेतर बोलते हैं हम लोग फिर दो में है ब्रिहत हिमाले जिसको महान हिमाले के ग्रेट हिमाले के नाम से जानते हैं फिर लगु हिमाले या मद्ध हिमाले के नाम से जानते हैं फिर लास्ट है चौता नंबर है कि बाह या उप हिमाले या जिसको सिवालिक हिमाले के नाम से जानते हैं नेक्स्ट प्रस्ण है कि हिमाले का निर्मान समांतर वलय स्रेणियों से हुआ है इसमें प्राचिंतम स्रेणि कौन सी है तो सबसिप जो पुरानी स्रेणियों ब्रिहत हिमाले में है ये प्रस्ण पूछा जा चुका और ये ऐसे प्रस्ण पूछने की संभावना रहती है कि हिम सारीत समतल मैदान को क्या कहा जाता है तो भाबर कहा जाता है और यह कोछन पूछेगा कि उत्तर भरत में विमालाई छेतर के सहारे विस्तारित जो सबसे पुरानी जो मतलब पुरानी कछारी मिट्टी को क्या आ जाता है तो उसको खादर बोला जाता है तो ये बीपेसी में पूछा हुआ प्रस्न है नेक्स है कि हिमालाय का परवत पदिये परदेश कौन सा है तो सिवालिक है नेक्स्ट है कि सिवालिक सेल समूग के दक्षिन में इस्तित भावर छेतर किस समर्चना का उधारन है तो गिरी पद की इस्तिती का सिवालिक की जो औसतु चाहिए कितनी है तो 600 से लेकर के 1200 मीटर है नेक्स्ट है कि लगो हिमालय किन सेलियों के मद्ध में इस्तित है तो महाल हिमालय और सिवालिक सेलिक के मद्ध है हिमालय की नविंतम परवत सेलिक कौन सी है तो सिवालिक है नर्मदा यहां तापती नदियों के मध्धे कौन सी परवत्रेणी इस्तित है तो नर्मदा और तापती नदियों के मध्धे में जो परवत्रेणी है वो सत्थपूरा सेणी है और यहीं पर सत्थपूरा का जंगल है आप लोगों ने पढ़ा होगा सत्पुडा के घने जंगल ऐसा एक प्वेट्री था तो उसको आप लोगों ने पढ़ा ही होगा नेक्स देखते हैं कि हिमालय की सबसे उची परवत स्रेणी कौन सी है तो हिमालय की सबसे उची परवत स्रेणी को हम लोग हिमादरी बोलते हैं या ब्रिहत हिमालय बोलते हैं या सबसे प्राचीन भी ब्रिहत हिमालय ही है ब्रिहत हिमालय यानि कि Great हिमालया जो है वो औसत उचाई उसकी कितनी है तो 6100 मिटर है अब नेक्स देखते हैं कि पीर पंजाल सेड़ी है जो पीर पंजाल रेंज है वो किस राज़ी में अवस्तित है तो ये है जम्मु कास्मिने अवस्तित है नेक्स्ट है कि पुर्वी हिमाले की तुलना में पच्मी हिमाले में ट्री लाइन यानिके ट्री लाइन की उचाई जो कम है ठीक है पुर्वी हिमाले की तुलना में पच्मी हिमाले में जो ट्री लाइन है की उचाई जो है वो कम है ठीक है ये भी question पूछा गया है उत्रा बतलब ऑक्षाई चीन एक चेत्र है वो लद्दा कहीं एक भाग है नेक्स्ट है कि पच्मी हिमालय यानि कि वेस्टन हिमालय परदेश के परमुख प्रकृतिक संसाधन क्या है तो वन है नेक्स है कि भारत की प्राचिंतम परवत स्रिंकला कौन सी है तो आरावली परवत स्रिंकला यह भी कोशन पूछा जा चुका है आरावली स्रिंडियों में कि अनुमानित आयू कितनी है तो 600 से लेकर के 570 मिलियन वर्स इसको माना गया है नेक्स देखते हैं कि माउंट आवरेस्ट का को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है एक बात याद रखिएगा नहीं बता देता हूं भारत की सबसे उची जो चोटी है वो कारा कोरम जिसको के टू के नाम से जाना जाता है ठीक है नेक्स देखते हैं कि अरावली किस परकार की परवत स्रेणी है तो अरावली और सिस्ट परवत स्रेणी है और सबसे पुरानी स्रेणी भी इसको बोला जाता दक्षिन भारत की सबसे उची चोटी कौन सी है तो अनाई मुड़ी है जो केरल में है और इसकी जो उचाई है 2695 मीटर है नेफ्स देखते हैं कि निलगिरी परवत माला का विस्तार किन राजियों में है तो तमिल नाडु एवम केरल में है जो निलगिरी परवत माला का विस्तार है वो तमिल नाडु और केरल राजियों में है महराष्यों करनाटक के मद इस्तित पच्मी घाट को किस नाम से जाना जाता है तो महराष्यों करनाटक के मद इस्तित पच्मी घाट को हम लोग कौंकंटर के नाम से जानते हैं जो इलाइची की पहाड़ियां है यानि की काडमम की जो माउंटेन है वो किन राजियों के मत सीमा बनाती है तो केरल एम तमिलनाडो की सीमा बनाती है यहीं आप लोगों को याद होगा यहीं इलाइची जो है इलाइची की जो पहाड़ियां है इसी को तो देख करके अंग्रे तो फिर जब मसाला लेकर के वहां पे गया तो वहां से वहां पे वह अपने बैपार का 60 गुना से ज़्यादा अधिक मुनाफा कम आया तो फिर यहीं से सुरू होता है तब से ही फिर रंग्रे जाया वह तो खैर हिस्ट्री का पॉर्चन है आपको मैं हिस्ट्री में बताऊंग पुछा जा सकते हैं कि पुर्वी घाट और पच्मी घाट परवत कहां पे मिलते हैं तो यह परसपर निलगीरी पहाड़ीओं पर मिलते हैं भारत की सर्वोच परवत चोटी कौन है अभी मैंने बताया आपको केटू जिसको कारा कुरम या गाडवी नास्टिन के नाम से भी पुचाई 8,611 मीटर है नेक्स्ट है कि बिश्व की सरवाधिक तिवर ढ़ाल वाली चोटी राका पोसी या जो है वो लादाक स्रयनी में इस्तित है मतलब एक बार फिर से रिकॉल करवा देता हूं मैं बिश्व की सरवाधिक तिवर ढ़ाल वाली चोटी जो है वो राका पो सी लताक स्रेणी में इस्तित है नेक्स्ट यहाँ पर भारत की जो भौतिक मतलब संरचना है भौतिक विभाजन है वहाँ पर दिया गया है सबसे उपर आप लोग देख सकते हैं कि पामीर का पार्ट पठार है और उसके जस्ट बाये साइड में आप लोग मेरी आवाज पर स्रेणी है और उसके नीचे केटू यानि कि 8611 मीटर जो गाडवी नास्टिन है फिर उसके बाद से हम देखते हैं कि यहाँ पे जो है वो कुनलून की सेनी है फिर नीचे की तरह पाएंगे तो काराकुरम की सेनी है फिर लदाख रेंज है फिर जासकर सेनी है फिर नंदा दे दे भी यहाँ नीचे है मैं दिखा रहा हूं फिर यहाँ पर बाएंस सेट में देखेंगे कि नंगा परवत है 8126 मीटर इसकी उचाई है फिर वहाँ पर नीचे पीर पंजाल का आता है फिर धोला धर आता है ठीक है जिसका लोकेशन यहाँ पर दिया गया है कौन सा परवत क यहाँ पर है ठीक है फिर यहाँ पर हम नंदा देवी देखेंगे 7800 17 मीटर जो है और फिर ब्रिहद हिमालय का छेत्र यहाँ पर देखने को मिलता है फिर धोला गिरी आता है नीचे मतलब जो उत्तर से ले करके और पुर्वी भाग तक जो भी हिमालय का जो श्रेणी है जो प्रवत श्रिंख लाएं है और जो भी चोटियां है उनका नाम दिया गया तो उत्तर से हम पूर्व की और बढ़ना चालू करते हैं तो देखते हैं तो मद्य हिमालय में कौन-कौन सा जो श्रेणी आता है तो मद्य हिमालय में आता है धोला गिरी है जिसका उचाई जो है 817 272 मीटर है फिर मद्ध हेमालय में अनापुर्णा आता है फिर अनापुर्णा की जो उचाई है वह 8,078 मीटर है फिर माउंट एवरेस्ट आता है 8,848 मीटर है तो माउंट एवरेस्ट जो किसका भाग है तो मद्ध हेमालय का भाग है ठीक है फिर मकालू आता है 8,481 मीटर है फिर कंचन जंगा का नाम आता है जो 8595 मीटर है फिर बगल में यहां पर सांगपो नदी जो तीबत से हो करके मतलब तीबत में बहती है फिर यहां नम्चा बरवा का भी नाम आता है जो 7756 मीटर है और वहीं से फिर अगर हम इधर पूरब की ओर बढ़ें तो पटकाई भूमी का नाम आता है फिर नगा पहाड़ी है फिर लुसाई पहाड़ी है फिर आराकान है वहीं आराकान का तो छेत्र मयनमार में पढ़ता है ठीक है और यहीं आराकान आप लोगों को मैं एक चीज़ी बता लूँ करेंट इसू में बहुत ही फेमोस बनता है रोहंगिया मुसल्मा तो यहीं आराकान प्रांद के ही वो रोहंगिया मुसलमान थे, ठीक है, ऐसा पूशा जा सकता है आप लोगों से, फिर अगर हम बात करें असम में, असम वाले रेंज में देखते हैं, तो गारो, खासी और जहनतिया तीन, मतलब परवत स्रिंख लाएं है, फिर यहाँ पे उसके बाद से जेलम है, चिनाव है, रावी है, सतलव, यहनि कि पांच नदियों का यह समू जो आता है, फिर यह आकर के यहाँ पे, और यह जाकर के, यह कच का रंड जो है, नीचे है, गुरू सीखर है, 1722 मीटर है, आरावली की स्रिंख लाएं है, फिर मध्य भारत है, मध का पठार है, चंबल नदी है, बेतवा है, कैमूर है, यमुना नदी भी है, यहाँ पे, सिवालिक स्रिंडी में, धौला धर, गंगा नदी का ट्रिब्योटरी है, फिर यहाँ पे उत्री भारत का विसाल मैदान, यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है, घागरा नदी है, फ हम लोग बात करें, तो उतकल का मैदान है, महेंदर गिरी है, पंदर सो एक मीटर, इसकी उचाई है, फिर तेलंगाना का पठार देखने को मिलता है, फिर उत्री सरकार एक जो तट है, वो औरवया कुंडा, आंदर मैदान, नलाम मलाई हिल्स, जो आंदर पतिस्या तेलंगा सो देखने का भाग है, तो फिर देखें, जावादी है, कोरो मंडल टट है, सिवराय है, तमिल नादू का मैदान है, फिर उस्रिलंका इधर आप लोग देख सकते हैं, महेंदर गिरी का जो है, महेंदर गिरी भाद का मुखिभूमी की दक्षिन्तम चोटी है, काड़म की जो पहाडियां जो है वो आपको मैंने अन्ना मलाई में हैं पाल घाट है फिर उसके उपर हम लोग कावेरी नदी देखते हैं करनाटक का पठार देखेंगे फिर फुर्वी घाट है करनाटक का पठार साथ माला स्टेनी तो ऐसे आप लोग आप लोगों के पास तो बुक होगा ही आप लोग एक बार इसको समझने की खोशिस कीजेगा ठीक है और फिर हम गीर का परवत जो पढ़ता है वहीं गुजरात के छित में पढ़ता है वहां कच कारण है ठीक है यहाँ यहाँ पर ACI बबर सेट की सबसे मात्रा पाई जाती है ठीक है फिर नेक्स हम लोग देखते है षिर एक समझने का कोशिस कीजे ठीक है मैं कुछ नहीं कि लिए इसको रोक देता हूँ और इसको आप जूम करके देख सकते हैं नेक्स कुछचन देखते हैं कि माना-दर्रा उत्रा खंड को किस से जोड़ता है तो तिब बन यहांिनघ वो टीबत उत्रा जोlyसे हैं तो माना भुर्ब देवी सीखर जो है वो किस राज में अवस्तीत है तो उत्राखण में अवस्तीत है अरावली सेणी का उच्तम प्रवत सीखर कौन सा है तो गुरु सीखर है जिसकी उचाई 77... 22 मीटर है राजस्तान में ये पढ़ता है हिमाले परवत की एक सेड़ी जो जिसका नाम आरा कान योमा की इस देश में इस्थित है तो मयामार में इस्थित है नेक्स देखते हैं नेक्स है कि कुल्लू घाटी जो है वो किन परवत सेड़ियों के मद इस्तित है तो धौला धर्त था पीर पंजाल के मद इस्तित है पालगाट दर्रा जो है किन पहाड़ियों के मद इस्तित है तो निलगिरी और अन्ना मलाई पहाड़ियों के मद इस्तित है नाथुला दर्रा ये question पूछता है हमेशा नाथुला दर्रा जो है वो किस राज में है तो सिक्किम राज में है फिर next देखते हैं कि उत्राखंड में कुण धारी बनो एवम छोटे छोटे घास के मैदानों को वग्याल या पयार के नाम से जाना जाता है नेक्स देखते हैं कि लिपू लेक माने वो निती दर्रा जो है किस राज में अवस्तित है तो उत्राखंड में अवस्तित है रोहतांग दर्रा जो है किस राज में अवस्तित है तो हीमाचर परदिस में इस अवस्तित है पुर्वी हिमाले में ओसत हीम रेखा जो स्नो लाइन जो है वो 3500 मीटर तथा पश्मी हिमाले में 2500 मीटर उंचाई पर पाई जाती है भारत का सबसे बड़ा जो हिमनत जो है ग्लेसियर है कौन सा है तो सियाचीन है जो कहाँ पर पढ़ता है तो लद्दाक में पढ़ता है और यहीं सियाचीन है जहां पर हमारे देश के विरसी पाही दिन रात निग्रानी में लगे रहते हैं ठीक है और यहां पर माइनस चार डिंगरी सेंटीग्रेट यहां का तापमान है सबसे उचाईप है ना इसी वज़ा से चौरा बाड़ी गिलेसियर जो है वो कहां इसी थे तो केदानात मंदिर के उत्तर में है जो उत्रा खण में पढ़ता है मेघालाय का पठार जो है मेघालाय प्लेट यू जो है किसका भाग है तो प्रायदीपिय भारत का भाग है भारत के प्रायदीपिय परवत किस काल में निर्मित हुए तो पहले ओ जो एक महा कल्प में प्रायदीपिय परवत निर्मित हुए है अरावली ओम बिन्द स्रिंख लाओं के मद्ध कौन सा पठार सिथ है तो मालवा का पठार इस्थित है डंडाकारण या वन जो डंडाकारण या छेत्र जो है वो कहां वस्थित है तो 36 गणे ओम उलिशा के मद्द वर्ति भाग में वस्थित है नेक्स्ट है कि लगु हिमाले ओम सीवालिक स्रेणी के मध्ध में बिस्त्रित संतल संरच नातमक कस अस्थल को पुरुक में दौर्द था, पच्छी में दून के नाम से जाना जाता है ठीक है, जैसे कि जो संरच नातमक कस तल जैसे देरा दून का आप लोगोंने नाम सुना होगा तो पच्छी में दून के नाम से उसको जाना जाता है ठीक है नेक्स देखते हैं कि भारत का औसत समुद्र तल की तट से मापा जाता है तो भारत का औसत जो समुद्र तल है वो चन्नई के तट से मापा जाता है भारत की समुद्र रेखा की कुल लंबाई कितनी है तो वो कुल लंबाई है लगवल 7517 किलोमेटर है भारत के तटिये राजियों में किसकी सीमा सबसे लंबी है तो गुजरात की भारत के कितने राज समुद्र रेखा से सनलगन है तो 9 हैं भारत के tati industrialek को हम लोग देख सकते हैं 30 मतलब कौन से राज्य हैं तो गुझ्रात है नीचे से हम मतलब मैप में में किजैं क्छी गुझ्रात चेतर देख है जैसे पच्मी भाग में गुज्रात है तो उसी के अनुसार हम लोग नीचे की तरफ बढ़ते बढ़ते सीधे हम लोग मतलब आएंगे ठीक है तो गुज्रात है महाराष्ट है फिर करनाटक तमिल नाडो फिर पच्छिम मंगाल और आंद्र परदेश इमेजन कीजिएगा फिर ओडिशा और फिर हम लोग गोवा का भाग जो देखेंगे लो लेकिन ये गोवा तो पच्छिमी भाग में है ठीक है तो एक बार फिर रिकॉल करेंगे भारत के तरटीय राज कौन-कौन से है तो गुज्रात महाराष्ट करनाटक केरल तमिल नाडो प मतलब तरटीय राज का मतलब यह हुए कि ऐसे जो राज है जो मतलब जैसे की सागर से मिले हुए है ठीक है तर्ट है मतलब वहाँ पर समुद्र तर्ट है ठीक है तो भारतिय प्राचीन इतिहासिक भूगल में रतनाकर नाम किसका सूचक था तो हिंद महासागर का सूचक क्य का नाम हम लोग कोरो मंदल के नाम से जानते हैं को एक कन्या कुमारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है तो केप कमोरबोरीन के नाम से अंडमान और निकोबार दूप समुह में सभसे अधीक उचाई वाली PIC कॉनसी है तो सेंडल्ड्ल है ठीक है अंडमान वा निकार समय में सबसे अधिक उचाई वनी जो चोड़ी का नहां होँ शैड़ल पीक है I mean next देंखते हैं का अनडमान वा निकार द्यूपी समय में इस्चित हैं कहां है तो वोगन निकार जो है वो बंगाल की खाड़ी में है और वहीं निकोबार द्यूप समय में द्यूप की संकिया 572 है 10 डिगरी चैनल जो है वो किन दो द्यूपों को प्रितक करता है तो अंडमान को निकोबार से प्रितक करता है वहीं जो 8 डिगरी है वो लक्ष द्यूप को मिनी को ऐसे करता है ठीक है next देखते हैं कि Baron Dwip जो है Baron Dwip जो अवस्तित है कहा पे है तो बंगाल की खड़ी में है स्रीर हरी कोटा जो Dwip है कहाँ अवस्तित है तो पूलीकर्ट जिल के समफ यही स्री हरी कोटा है जहां से हमारा स्पेस जो satellite लॉँच यहीं से किया जाता है rocket को launch किया जाता है स्री हरी कोटा से ठीक है राम से तु जो है यानि कि जिसको Adams का ब्रिज आदम का पूल जिसको बल Поэтому होता है तो जहां से प्रारम होता है तो धनुस कर गया ठीक है टंग स्लीप कर गया मेरा लक्ष द्यूप जो है वो अरब सागर में है और अंडमान्नी को बार कहा है तो अंडमान्नी को बार बंगाल की खाड़ी में एक बार और फिर से रिकॉल कर लेजिए अंडमान्नी को बार जो है वो जो अंडमान्नी को बार है वो आपक करता है करता सिरलंका के मद्ध कोन सा स्थीत है तो है फंबन द्वेप इस्थी थे और भारत को कोरी क्रिक कहां इस्तित है तो कप्च के रण में इस्तित है कप्च का रण का है गुजरात में है ठीक है सरक्रिक जो विवाद है वो किन दो देशों के मद्ध है तो भात हैं पाकिस्तान के मद्ध ये भी बाद है और सरक्रिक जो है वो सरक्रिक एक अंग्रिज ओफिसर का नाम दिया गया है तो देख लेते हैं हम एक तरफ सीखर है देश है और उसका उचाई है तो माउंट एवरेश्ट की अगर बात करें तो नेपाल में और नेपाल में इसको सागर माथा के नाम से जाना जाता है जिसके उचाई जाने की केटो यह जिसको गार्डविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है यह भारत देश की सबसे उची पर परवत चोटी है और इसका जो मतलब जो सबसे उची सीखर इसका जो उचाई जो आठ चीछ सो ग्यारा मीटर है फिर कंचन जंगा का नाम आता है तो यह भारत में 044191 मिटर है धौलागीरी जो सिखहर है इसकी ये जो नेपाल में पड़ता है इसका जो पॉच्जा혜 है 8872 म।ार है नंगा परवत भारत में पड़ता है !! 800126 मीटर नन्दा देवी जो है भारत में पड़ता है । 7plete356 मिटर नम्चा बर्वा जो है वो भारत में ही पढ़ता है 7700 566 मिटर इसकी भी उचाई है और गुरूल मन्धाता जो है वो तिबद में पढ़ता है जिसकी उचाई 7700 नेक्स देखते हैं कि सतला जो हम सिंदु नदी के मद्ध इस्तित हिमाला के भाग को कास्मीर हिमाला या पंजाब हिमाला के नाम से जाना जाता है चलिए आज के लेक्चर में बस इतना ही मिलते हैं जल्द ही अगले लेक्चर में description box में जाएए और वहां से और भी सारे वीडियोज को आप अक्सेस कर पाएंगे देख पाएंगे और आप अगर इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अपनी सुझाओ कॉमेंट बॉक्स में जरूर ही देजिए ठीक है ताकि मैं और भी सुधार कर सकूं और भी जो चीज इंपोर्टेंट है उन्हों चीजों को आप तक मैं सेयर कर पाऊंगे तो एक बार इस चैनल को प्लेज आप लोग सब्सक्राइब कर दिए अपने दोस्तों को सेयर कर दिए और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोगों ने इस चैनल को इतना सपोर्ट आप लोगों से मिल रहा है और चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का आप लोगों अपना कीमती टाइम निकाल करके इस वीडियो को देखे और चलिए ठैंक्स अलो हेलो दोस्तों स्वागत है आपका GSIQ Education के योटूब चनल पे तो आज का एपिसोड सुरू करने से पहले जैसा हर बार की तरह हम लोग एक अच्छा कोटेशन देखेंगे तो ये कोटेशन जुआओं के प्रेड़ना स्रोत और हमारे यूथ आइकन स्वामी विबेकानन का ये बहुत ही अच्छा कोटेशन है तो ये कोटेशन ऐसा है कि आप जैसा विचार करेंगे आप वैसे हो जाएंगे मतलब कि आप जैसा विचार करेंगे वैसे आप हो जाएंगे अगर आप अपने आपको निर्बल मानेंगे, तो आप निर्बल बन जाएंगे, और यदि जो आप अपने आपको समर्थ मानेंगे, तो आप समर्थ बन जाएंगे, मतलब कहने का मतलब यह है कि कभी भी खुद को कमजोर नहीं समझना चाहिए, अगर आप अपने आपको कमजो है ठीक है वो कहा गया है ना कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत ठीक है तो ये स्वामी विबेका नंद का बहुत ही अच्छा कोटेशन था और आई होब कि ये कोटेशन आप लोगों को अच्छा लगा होगा और चलिए फिर इस एपिसोड में हम आज करेंगे जैसे इंडियन जोग्राफी का मैंने दो वीडियो अल्रेडी अप्लोड कर चुका हूँ और और भी ये एंसी आटी सार्संग्रा महेश कुमार परनवाल की बहुत ही अच्छी पुस्तक है सिक्स क्लास से टूएल ब्लोग क्लास तक के सारे पॉइंट को इसमें जो भी इंपोर्टेंट कोस्चन से उनको इसमें लिखा गया है लेकिन एक चीज़ और भी मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा कि केवल एंसी आटी सा परनी परेगी जैसे विपिन चंद्रा हो गया स्पेक्ट्रम हो गया या फिर लूसेंट हो गया क्राउन हो गया मतलब यह जो है इसमें महत्पुन प्रस्णों का संग्रह किया गया है लेकिन और भी चुकि जीएस तो अथा समुद्र है ना तो फिर उसके लिए आपको अलग सब्सक्राइब यह तो आफ लोगान कंति होगी आप लोगार कौमेंट में बताएंगे तो होचा कि तो करेंट अफिरस का भी मैं मतलब कमेंट में बताइए कि आप लोगेंट का वीडियो चाहते हैं जो इंपोर्टेंट एक चांब के पॉइंट ऑफ यू से जाने की संभावना है तो क्या आप लोग चाहते हैं कि बिहारे स्पेशल पर भी कुछ वीडियो बनाया जाए तो अगर आप लोग चाहते हैं तो यहां पर कॉमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है आप लोग कॉमेंट करके वहाँ पर बताईए तो इंडियन जोगरफ है तो इसके डिस्किप्शन बॉक्स में जाईए नीचे मिल जाएगा लिंक और और भी सारे सब्जेक्ट के यहां पर वीडियो अप्लोड किया जा चुक है उसको भी आप लोग देखें चलिए बीना देरी की हुवे सुरू करते हैं आज का यह भौतिक स्वरी आज यह जो इंडियन जोगरफी है उसमें हम लोग एक टॉपिक चालू कर रहे है क्लाइमेट यानि की जलवायू ठीक है तो इसका जो महत्पून प्रस्त हम लोग देखेंगे कि किसी छेत्र की जलवायू को निर्धारित करने वाला मुख्य कारा कौन सा है तो अक्छांसिये अवस्तित गया है तो उसको हम लोग देखेंगे जैसे कि जलवायू को निर्धारित करने वाले कारकों के लिए एक सब्द यानि कि लैंड फॉर्म्स का परयोग किया जाता है जो जलवायू को परभावित करते हैं ठीक है जैसे एल फोर लैटिट्टूड होता है यानि कि आक्छांस र से होता है नियर्नेस फ्रॉम सी यानि कि समुद्र से निकरता होता है डी से होता है डाइरेक्शन ओफ वाइंड मतलब डाइरेक्शन ओफ विंड होता है यानि कि पवन की दिशा होती एप से फॉरेस्ट ओ से ओसियन करेंट्स यानि कि समुद्री जल धारा है आर से रैनफॉ वर्षा होता है, M से Mountain, यानि कि पहाड या परवत, S से Soil, यानि कि मिड्डी, Next question देखते हैं कि भरात में ग्रिश्म कालेन मौनसून के परवाह की सम्मान्य दिशा क्या होती है, तो दक्षिन पच्छिम से उत्तरपुर्ग, यानि कि जो मॉन्सून जो होती है, मॉन्सून कहां से परवेश करता है, तो दक्षिन पच्छिम, यानि कि केरल के तर्ट से हम बोल सकते हैं, केरल के तर्ट से और कब मॉन्सून परवेश करता है, या आप लोग कॉमेंट बॉक्स इसी बहाने तो आपको तीन-चार फैट्स तो भी तो पता हो जाएंगे ना इसी वज़ा से आप लोगा आंसर लिखने का कोशीज कीजिए ठीक है जो अगर मैं आपर पूछ रहा हूं तो कॉमेंट सेक्षन में लिखने का कोशीज कीजिए ठीक है तो भारत में गिस्म कालिन मन चोबों के परभाव से वर्सा होती है भारत के किन राजियों में सरद रितू में बर्सा होती है तो पंजाबयों तमिल नाडू में होती है भारत में औस वार्सिक वर्सा कितनी है तो लगबग 125 सेंटीमीटर है और यह औस वार्सिक वर्सा जो मापने की जो मसीन होती है यान रेंत्र होता है उसका नाम क्या है आप लोग बता सकते हैं तो उसको हम लोग रेंगेज के नाम से जानते हैं किसके नाम से जानते हैं तो रेंगेज के नाम से जानते हैं ठीक है नेक्स्ट है कि भारत में सरवाधिक वर्सा किन छित्रों में होती है तो भारत में सरवाधिक जो वर्षा होती हो पच्मी घाट में होती है हिमाले तथा मेघाले में होती है ठीक है मेघाले में मौनसीन दाम है और चेरा पुंजी है जो वहाँ पर सबसे ज़्यादा मतलब बारिस होती है ठीक है भारत में उश्न कटी बंधिया मौनसीन जलवायू पाई जाती है तता यहां सरवाधिक वर्षा दक्षनी पच्छमी मौनसून द्वारा होती है जलवायू को मौनसूनी जलवायू गहा जाता है नेक्स्ट है कि भारत उपमहाद्यूप पर ग्रिस्म दितों में उच्छताप छो और निम्दाब हिंद महासागर से हिंद महासागर से वायू का कर्संन यहिंके द्रोज करते हैं जिसके जोड़ बेपारिक पॉऑने कि तो जू Left बर एवं 0 डिग्री से ले करके 30 डिग्री दक्षनी अक्षांसों के मद्द बहने वाली पौने हैं मतलब कि 30 डिग्री तक तो हम साहे 30 डिग्री उत्री अक्षांस को हम लोग मकर रिखा के नाम से जानते हैं तो यहाँ पे साय 30 डिग्री नहीं है यानि कि 30 डिग्री उतरी है और 30 डिग्री जीरो से 30 डिग्री यानि कि एक्वेटर से 30 डिग्री दक्षनी अक्षांस के मद जो बहने वाली जो पौने हो बैपारी पौने कहलाती है यह जो पौने होती है उपोस्न यानि कि उपोस्न उच वायूदाब कर्टी बंदों यानिकि 35 डिग्री एनस से विश्वतिय नॉर्थ साउथ से एनस का मतलब यहाँ पर नॉर्थ साउथ हुआ नॉर्थ साउथ से विश्वतिय निम्न वायूदाब कर्टी बंदों 0 डिग्री से 5 डिग्री नॉर्थ साउथ की और पर आती है उतरी गुलार्ध में इने उत्तर पुरु बैपारिक पौने तथा दक्षिने पुरु बैपारिक पौने कहा जाता है नम से जाना जाता है भरात में सबसे कम वर्षा वाला अस्थान कौन सा है तो ले है ठीक है और लेहका है तो लदाक में है ठीक है कोपेन जो है कोपेन ने वर्स 1918 में विष्व जलवाईव को कितने वर्गों में विभाजित किया था तो पांच वर्गों में विभाजित किया था तो जलवाईव ने धारन के अधार पर मतलब यह है एक में है वारसी के मासिक उसत्ता अपमान वार्षी के मासिक वर्षा और वनस्पति तो कोपेन जो है वो कोपेन की ओजना के भारत के जलवाईव परदेश कौन-कौन से हैं तो देखते हैं कि लगू सुस्क रितु वाची जो होता है मनसुनी जलवाईव जिसका वन संकेत ए-m-डबलू है तो इ यह एकजाम में पूछे जाते हैं उस्न कटिबंदी समाना जलवाईव यह कोशन पूचा हुआ है तो इसका वन संकेत है ए-डबलो यानि कि करक रेखा के दक्षिन में प्राइदीप्य पठार का अधिकांस भाग है नेक्स्ट है कि अर्द सुस्क स्टेपी जलवाईव यान अनि पूच्ट्य मार वसते लिए जलवाया जो है बडबलु एच डव नयौ है तो राजस्तान का सबसे पचमी भाग है सुसक सित रिटू ये कोशन पूचा गया है नहीं सुसक सित रिटू जो होता है CWGs का बन कानाम है और यह जो है वो गंगा का मैदान- पूर्वी राज स्थान और उत्री मद्य परदेश उत्री पुर्वी भारत का अधिकतर परवेश लगो गिस्म तथा सीत आदर रितु की अगर बात कहने तो डी एप सी की इसको सुचित किया जाता है और उनाचल परदेश और सीकिम और अस्टम इसका छेतर है धुरूवी तुल्य जलवायू जो है उसको ई से सुचित किया जाता है और जम्मु कास्मिर लद्दाख ही माचल परदेश और उत्राखंड इसका छेतर है तुन्डरा जुल्य जो जलवायू है उसको ईटी के नाम से जानते हैं उत्राखंड के परवतिय छेतर में मतलब मुक्यता रूप से इसका छेतर जो है उत्राखंड और परवतिय छेतर है और जो उसने कटी बने अविसरन छेतर जिसको ईटी सीजेड के नाम से जाना जाता है तो इसको देखेंगे कि ईटी सीजेड जो क्या होता है तो एक निम्न बायुदा प्रवतिय प्रित्वी के चारो और समानेता विश्वत रेखा के उपर चारो और इस जित है यह वस्दुत्वा एक दुलायमान यानि कि स्विंगिंग पट्टी है आई टी सीजेड वह छेतर है जहां उत्तर पुर्वी एवं दक्षनी पुर्वी बैपारीक पौने मिलती है दोनों पौनों के मिलने से विश्वतिय पश्वा पौनों की उत लग गया तो यह जो लू है जो उत्री मैदान में पंजाब से भिहार तक चलने वाली एक सुस्क पौने है नेक्स्ट है नेक्स्ट यहां पर भारत का जो एक मांजित्र है दक्षिन पच्छी मांसून की आगमन तथा उसका सम्मान ने तीथियां दी गई है तो यहां पर इसको ऐसे वीडियो में समझा पना थोड़ा सा मुश्किल राकाम है चुकि मैं जब बोर्ड पे इसको या फिर इसके लिए सेपरेट लेक्चर मैं मतलब लेकर करके आँगा तो इसमें आपको वहां पर कवर करवा दूँगा ठीक है तो इसको एक वार स्क्रीन सोट ले पर्वेस करती है जो दक्षिन प्रसीं मांसून तो इसका दिशा क्या है जैसे कि यहां पर आपको मैं बता दूँगे तरक पर बिश्य करती है 10 जून को मुंबई के तर बिवर एक जून को एक तिर्वनन पूरम के मतलब वहां पराविषा करती है ठीक है तो उसके बाद से फिर हम एक जुलाई को परवेश करती है वहां गुजजात के कख्षे रन में परवेश करती है ठीक है और यहीं मतलब धीरे-धीरे जिये जो मौनसुन जो हो धीरे-धीरे आगे की तरफ बढ़ते जाती है जैसे कि अगर एक जुन कर केरल की तट पर अगर परवेश कर रही है तो यह सीधे और एक जुन को यहीं बंगाल की खाड़ी से होते हुए भी यहां पर पच्छिम बंगाल में यह परवेश करती है ठीक है तो इसको एक बार स्क्रीन सॉट ले लीजिए और इसका जो मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा तो इसको मैं अच्छे से बोड़ पे मै पूर्व मौनसून की बोचार से यानि कि करनाटक करनाटक में जैसे की पांच जुन को मौनसून परवेश करती है तो जैसे ही मौनसून परवेश करती है और बोचार जो होती है उसको कौफी बरसा यूम चेरी ब्लोसम का उस चेरी ब्लोसम उसको बोला जाता है आमर बरसा जो है किस राजी से समबन्दित योंतिय कर ना थम जानते हैं यहां परन्सुन कान दक्षिन पच्षिमी मौनसुन का समय समानित होता है वो जून से सितमबर तक होता है भारत में मौनसुन का आगमन सबसे पले किस राजी में होता है तो केरल में होता है भारत में नौर्वेस्टर की उत्पती कहां से होती है तो छोटा नागपुर के पठार से होती है नेक्स्ट है कि तम उत्री पुर्वी मौनसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज जी कौन सा है तो तमिलनाडो है नेक्स देखेंगे यहाँ पर कि भारत के किन छेत्रों में और सत वर्षा और सत वार्षिक वर्षा दो सो मिलिमीटर होती है तो जम्मू कास्मिरो पच्मी राजास्तान में होती है अमरित सरयोम सिमला लगवग एक ही अक्षान स्पेस्तित है किन्तों उनकी जलवायों में भिन्यता का मुख करन की उंचाई में भिन्यता है ये कोशन बीपीएसी के दोरा पूछा जा चुका है बहारत में सरवाधिक दैनिक तपांतर कि सस्थान पर पाये जाता है तो राजास्तान के मरवस्तलिय में पाये जाता है देनिक तपांतर मतलब वही राजस्तार के मरवस्तली छेते में होता क्या है कि दीन में सुस्क और रात को ठमा की राते जो होती हो ठंडी होती है भारत में मौनसुन के प्रसफोर्ट के लिए किसे उतरदाई माना जाता है तो पूरवी जेट परवाओ को माना जाता है यहाँ पे हम लोग देखेंगे टॉपिक की एक टॉपिक के रूप में ही समझ लेते हैं कि भारत में बर्सा का वित्रन यानिकि डिस्ट्रिब्यूशन ओफ रेन फाल इन इंडिया तो भारत में औसद बर्सिक बर्सा लगवग 111 सेंटिमीटर होती है प्रन्तु इसमें छेत्र यह भिन्यता पाई जाती है जो निम्नुमत है अधिक बर्सा वाले छेत्र जो कौन-कौन से है तो अधिक बर्सा वाले छेत्र वहीं कौन से होंगे तो पच्मी घाट जहां पर मौनसुन का परवेस होता है तो पच्मी घाट होंगे उसके बाद से उतर पुर्व के जो उतर आपनों इमेजिन किजिएगा उत्तरपुर्व के उप हिमालाई छेतता मेघालाई की पहाडियों पर अधिक बर्सा होती है, यहाँ बर्सा 200 cm से अधिक होती है, खासी और जैनतिया पहाडियों के कुछ भागों में 1000 cm से भी अधिक बर्सा होती है, ब्रहमपुत्र की जो घाट यहाँ निकट वर्ती पहाडियों पर 200 cm से कम बर्सा होती है, मतलब कि अगर खासी और जैनतिया पहाडियों कुछ भागों में 1000 cm से भी बर्सा होने के कारण यह है कि यह जो पहाड है पहाडी छेत्रों में जब मौनसून परवेश करती है, यानि कि जो हवाएं जब जाती है तो पहाड से टकरा करके वो संगनित हो करके उपर क्यों उठती है और फिर बारिस को करवाने में सहायक होती है, ठीक है, नेक्स दिखते हैं कि मध्यम बर्सा की जो चेत्र है तो मध्यम बर्सा की चेत्र गुजरात के दक्षनी भाग, गुजरात के दक्षनी भाग जो से और मनीपुर में 100-200 cm के बीच वर्षा होती है नियून वर्षा के छेतर को हम दोग देखेंगे तो पच्मी उत्र परदेश दिल्ली हरियाना पंजाब जम्मू अकस्मीर पुर्वी राजस्तान गुजरा तथा दकन के पठार पे वर्षा 50-100 cm के बीच होती है अत्यालप से आंद्र परदेश करनाटक और महराष्ट की व्रिष्टी चाया परदेश यहनिके रेंट सेडो रीजन वर लद्दा के पच्मी राजस्तान के अधिकतर भागों में 50 cm से कम वर्षा होती है जेट स्टिम जो होता है और छो मनल के मद अच्छासों में अक्छांसों में धरा चैनल को अगर नए है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी बहुत सारे वीडियोज हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और फिर आप इसका प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं अपनी सुझाओ एक कॉमे कि अगर आप लोग सजेशन देंगे तो फिर मैं सेपरेट वीडियो एक बिहार स्पेशल पर मैं वीडियो बनाना चालो करूं और करेंट फिर्स का एक जो इंपोर्टेंट कोस्चन जो है उसको मैं लाने की कोशिस कर सकता हूं अगर आप लोग अपना सजेशन देते हैं तो तो चलिए और दोस्तों को सेर कर दीजिए और बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों का जो आप लोगों ने इस जीएस आईको एजुकेशन को आप लोगों इतना सपोर्ट और इतना सारा प्यार आप लोग दे रहा हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों का मिलते सब्जेक्ट्स के एपिसोड को अप्लोड किये जा चुके हैं अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर कि आप लोग उसको देख सकते हैं और आज के एपिसोड में हम इंडियन जोगरफी का ये बहुत ही सांदार टॉपिक मृदा यानि कि स्वाल इसक अगर आप लोगों ने इंडियन जोगरफी का पिछला लिक्चर नहीं देखा तो उसको भी जाकर कि आप लोग देख सकते हैं और और भी सब्जेक्ट्स का जो जैसे इंडियन हिस्ट्री होगा जिसमें मेडीवल और मोडर्न इंडिया फिर से फिजिक्स, केमेस्ट्री, बा बोक्स में मिल जाएगा वहां से आप टेलिग्राम को जोइन कर लिजिए ताकि जो भी नए चीज अपडेट में करता रहूंगा नए नए चीजों को ले करके आता रहूंगा तो आपके पास सबसे पर नोटिफिकेशन मिल जाए तो चलिए बीना देरी की हुए शुरू करते ह है आज इंडियन जोग्रफी का एक बहुत ही सांदार टॉपिक मृदा तो देखते हैं कि भारत की मृदाओं का वर्गी करन जो है वो उत्पती रंग और संजोजन तथा वस्तिती का अधार पर कितने भागों में किया गया है तो इसको देख लेते हैं ठीक है तो आठ भाग से भी हम लोग जानते हैं सब्ध की जो उत्पती है लै driver भासा के सब्ध सोलम से हुई हुई है लातintage भासा के सब सोलम से हुई है मतलब ऑल लूम से हुई मतल stri arm Column से हुई है जिसका सावदिक और होता है waropath आने किफलोर फ्लोर्स होता है ठीक है नेक्स नेक्स देखते हैं कि भारत के सरवाधिक के नाम से जानते हैं काली मृधा के नाम से जानते हैं रेगुर मृधा का सरवाधिक विस्तार किस राजिप में पाया जाता है तो रेगुर मृधा का सरवाधिक बिस्तार्ट जो है महराष्ट में पाया जाता और यहीं कारण है कि काली मृधा जो होती है यानि दर्कनी छेत्रों में जो पाया जाता है काली मृधा पे कपास की जो खेती होती है वो बहुत मतलब उप्युक्त मानी जाती है ठीक है नेक्स देखते हैं कि मालवा का जो पठार है किस मरीदा के अधिकता है तो इसमें मरीदा को सवत्ता जुताई वाली मरिदा भी कहा हजाता है जिसने सीचाई की कम आ वह शक्ता पड़ती है यह मृण जो है कपास की छेती 2 जैसे कि मैं ने अभी उपर आप रोगों को बताया रंग और और ती या लाल रंग लुलिक करण होती है लाल रंग की जो मिट्टी पाई जाती है थो यूद है मुखे तक तक किन राजियों में पाई जाती है तो लैटरयाइट में पाई जाती है ठीक है नैस्ट देखते हैं कि लोह यह तो लेटरायट मिटी इंफर्टायल होते जा रही है नेग्स दिएक कि मृदा की सार्य चाईता को कम करने के जिप्सम का परियोग किया जाता है ठीका है नेग्स आई कि लेटरायट मृदा भारत में मुख्याता कहां पाई जाने वाली परमुक्षेत्र कौन से तो मालावा से प्रापत होती है मृईदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौनसी फसले उगाई जाती है तो दल्हाणी फसले उगाई जाती है नेज्स बबलगाटि जो है चम्बलगाटि का निमार किस भर्ववल को लिक पढ़िया से हुआ है तो आव नालीका याने गुली इरोसियन से हुआ है और नाली का अपवर्दन से हुआ है चाय बगानों के लिए कौन सी मिटी उपयुक्त है तो लेटराइट मिटी उपयुक्त है दोमट मृदा जिसको एलूवियल स्वायल बोल जाता है में कौन-कौन से कण पाया जाते हैं तो गाध मृतिका वरेत भारत की मृदाओं में किस सुक्ष में तत्व की सरवाधिक कमी है तो जस्ता गंगा के मैदान की पुरानी जलूड मिरदा क्या कहलाती है तो बांगर कहलाती है और कछारी मिटी को वहीं खादर के नाम से जानते हैं ठीक है नेक्स है कि अमली है यानि कि ऐसीडिक मृदा को क्रिसी जोग बनाने है तो किस खनीज का परियोग की आता है तो लाइम या चुना उसका उसमें मिटी में उसको डाल दियाता है जिससे वह क्या हो जाता है वह क्रिसी जोग बन जाता है ठीक है नेक्स है कि भारत में सरवाध जो होती है उसका रंग नीला क्यों होता है तो रंग जो उसका नीला होता है अमली वह फेरस आइरन के कारण पच्मी राजस्तान की मृदा में किस खनीच की अधिकता पाई जाती है तो पच्मी राजस्तान की मृदा में कैल्सियम की अधिकता पाई जाती है मर्वस्तलिय मरीदा जो होते हैं यानिकि डेजर्ट स्वाइल में किस पोसक्ततों का भाव पाया जाता है तो नाइट्रोजन का मरीदा अपर्दन जो होता है यानिकि स्वाइल इरोजन होता है वह किस प्रकार से रोका जा सकता है तो बना रोपन यानिकि बन को लगा करके उसक ही वह व舒reckने के लिए बना रोपन परियोग करते हैं पी-च मैंकर सब Mindh की प्रक्रिति कि आ वोती है अगर एक सेच्ए तक पालब टाप टने की प्रकिरतीया होगी तो अंब लिये मोती है अगर साथ रहे तो आप होता है कि पीच पेर पीचे स्केल पर सेवन जो होता है तो पगर साथ रहे तो दासीन मिटी होगी यानिके न्यूट्रल स्वाइल लोगी और आठ से 14 अगर है तो छारीय जो होगी ठीक है नेक्सट देखते हैं कि लाल और पिली मिर्दा जो होती है अमलिय प्रकृत्य की होती है लाल और पीली मिर्दा वहीं एक फेरिक ऑकसाइड जो हता है और रखेयों की मात्र होती है तो अमलिय प्रकृती होती जिसमें नाइट्रोजेन फासपोरस हैं हुमस मतलब जयूपर डार्थ की कम होता है हुमस कहां से बनता है तो आप लोग केचूअ का नाम सुने हो यहां वर्मी कमपोस्ट जिससे वह उसको देते हैं तो क्या होता है ना कि धरती में हुमस की मात्रा बढ़ती है ठीक है नेक्स देखते हैं कि अब नेक्स ट्पिक हों मों देखेंगे कि प्राकिर्तिक बनस्पतियां प्राकिर्तिक बनस्पतियों को यहाँ पर नेचुरल वीजिटेशन ठीक है एक समुवी एक में उष्णकटी बन्धिया आधर सदा बहार वन यानि के ट्रॉपीकल βेट एवर इंवर गिर्न फोरेष्ट यह जो परतिस्त था वो वह 99 पेरेशंट है फिस उष्नकटी बन्धिया मेंडिया इवर ग्रीनि फॉरेस्ट यह वह थर टीन पॉइंट सेव नाईन ुद 2.650 सुष्क सदा वहार ди सुष्क सधा वहार वण 0.13 परसेंट है वो पोष्ण कटी बन दिया चोड़ी पती जुप्त परवतिय बन जो है यानि कि सब ट्रोपिकल ब्रोड लिव्ड हिल फॉरेस्ट जो है वो ब्रोड लिव्ड हिल फॉरेस्ट जो है वो 2.69 परसेंट है वो पोष्ण कटी बन दिया कोंडधारी बन जो है जब ट्र सितोषन बन जो है फोस्क्त SUN पर्सेंट इस बात से फिर देखते हैं कि हिमालई शौरी वुक्त प्राइन वन ले लिजे इसका मैं तो जूम कर देता हूं और एक से दो बार देखते हैं तो गरांटी आपको मतलब इसमें से कम से कम आपको 75-80% प्रसन आपको याद हो जाएंगे क्योंकि जब हम किसी चीज को देख करके और किसी और कित्रों किसी चीज को सुनते हैं तो हमको दिमाग में बहुत दिन तक वह इस्टोर रहा जाता है खुद से आप पढ़िएगा ठीक है तो अभी बुक लेकर के पढ़ने बैठिएगा पढ़िएगा फिर क्या होगा कि आप भूल जाइएगा लेकिन अगर वहीं चीज ऐसा आप लोगों के साथ भी होता होगा और ऐसा होता है कि जब कोई सामने वाला परसन कोई प्रसन पूछ देता है और क्या होता है कि वह प्रसन याद नहीं रहता है ठीक है अगर वह खुद क्या बोलता है कि वह खुद उस प्रसन को बता देता तो लाइफ में बहुत दिन तक आप उसको याद रख सकते हैं दिमा स्थाफना एक से दो बार देखीएगा तो आपको याद हो जायेगा ठीक है तैनली नेक्स्त देखते हैं कि भारत की स्तरवा्दिक ब्रिहत्चत्र में की श्क datार के वन पाई जाते है तो उश्ण कटी बंधिये स्थावार वन च्ठरों में औसद कितनी होती है सिनकोना दार्जलिंग में पायता है यहीं सिनकोना है जिसके चाल से कुनैन नामा कॉस्दी बनाई जाती है जो मलेरिया के उपचार में इसका यूटिलाइज होता है नेक्स देखते हैं कत्था बनाने है तो किस ब्रिक्च की लकड़ी का पर्योग होता है तो खैर वहीं कत्था जो पान में मिला करके खाते है न वहीं कत्था होता है ठीक है अब समाजिक उसका लकड़ी जो किस ब्रिक्च का है तो खैर है समाजिक वानिकी में परजुक्त बहु पाटी में पाए जाते हैं पश्मी हिमाले की सिटोष्ण पेटी यानिके टेमप्रेचर जोन देवदार ब्रिक्षों का बाहुल है बास जो होता है बास की कौन सी परजाती तो लाठी बास की परजाती सबसे अधिक पाई जाती है और बास को अभी एक रिपोर्ट के अनुसर बास को बास से कोई पौधा नहीं है वो एक जाड़ी है जाड़ी में ही उसको रखा गया है नेक्स देखते हैं लंबी जड़ो वा नुक्वीले काटों आत्मा सूल जुक ज लगुषबग। में देखे जो भी मरवस्तालिय में होगा वहां के जो भी मतलब प५ौदे होंगे ओ拐र होते हैं पत्ते जो तक्रतुले ऑँजस्त होमें गाटों इसमें काटे हो जाती है ठीक है और लगुषब्रिक्षबग ज़्य जादा बड़े नहीं होते तो वो कहां पाया जाते हैं तो राजस्तान यानि मरुवस्तलिय छेत्रों में पाया जाते हैं संजुक्त राष्ट खाद याम किर्शी संगठन की नवीन डिपोर्ट के अनुसार वार्शी कस्तर पर वन छेत्रों में सबसे ज़्यादा व्रिधी में भारत को विश्व का कौन सा अस्थान प्राप्त है तो आठमा अस्थान प्राप्त है वो जबत्र जिसको भुर्ज व्रिक्ष ये जो व्रिक्ष होता है वो कहा पाया जाता है तो हीमाले में पाया जाता है पलास यानिकी ब्यूटिया मोनोस पेडमा के व्रिक्ष को जंगल की आग भी कहा जाता है ने फ्लेम अब दा फॉरेस्ट भी कहा जाता है भारत के किस राज प्रण एक हुआ था कि पढ़ने था कोंते सुंदरलाल बहुगुणा थे यह उत्राखन से संबन्दी थे वहां पर क्या हो जब पेड़ों की अन्हीं हमित कटाई हो रही थी तो लोगों ने वहां पर क्या हुआ कि पेड़ से चिपक जाते थे जोभी अधिकाली पेड़ काटन प्रण के नाम से जाना जाता है भारतिये वन संर्वेक चनल की एफसाई एफसाई की जो अस्थापना कभी तो एक जुन 1981 होई थी भारत में मैंग्रोव बनस्पति कितने छेथफ़ में बिस्तित थे तो 4975 वर किलोमेटर में विस्तित है नेक्स देखते हैं कि भारतिये वन परबंदन जो संस्थान है इंडिया इंस्ट्रिचूट और फॉरेस्ट मैनेजमेंट आई आई एफम की अस्थापना वर्स 1912 में भुपाल में की गई थी नेक्स देख लेते हैं कि भारत के आठ बनस्पति छेत्र कौन-कौन से हैं तो आठ बनस्पति छेत्र हैं पच्मी हि इत्रन जो किया गया हो सितोस्न कटी बन्दी भाग में कौन-कौन से बनस्पति पाये तो चीड देवदार संकुधारी ब्रिक्ट जिसको का उनिफर्स के नाम से जाना जाता है वह चोणी पति वाले सितोस्न ब्रिक्ष पाये जाते हैं दो में हैं अलपाइन छेत्रनी के सित होटी में के जंगल पाये जाते हैं ऐसक्ते का विस्तार ब्रमा फुट्र वब्रह्म पुट्र व체 शुर्मागाटियों में पाये जाती है जो इसका जो बृततरन उसमें इस सदावाहार वन और बीच वीच में घने बासों तथा लंबी घासों के जुर्मट पाया जाते हैं। जंगलों से लेकर तरह तरह की जंगली जाडियों के वन है। सब्सक्राइब करें। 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 Institute of Forestry Research and Human Resource Development जो है 1995 में इसकी अस्थापना हुई थी छिंदवाड़ा इसका छेत्र है और मद्यपरेश यह राज में पड़ता है Institute of Forest Productivity जो है 1993 में इसकी अस्थापना की गई थी राची इसका छेत्र और जारखन राज में यह अवस्तित है Indian Plywood Industries Research and Training Institute जो है 1962 में इस्थापित हुई थी बैंगलूरु इसका छेत्र है करनाटक राज में इस्थित है नेक्स देखते हैं कि Indian Institute of Forest Management जो है 1982 में इसकी अस्थापना हुई थी भुपाल इसका छेत्र है और राज जो है मद्यपर्देश है और नेक्स देखते हैं कि जीवी पंथ हिमाली परियावरण विकास संस्थान है 1988 में इसकी अस्थापना हुई थी अल्मोडा इसका छेत्र है और उत्राखन राज है नेक्स देखते हैं कि उष्ण कटी बंदिये वनस्पति उध्यान और रनुसंधान के इंद जो है 1989 में इसके अस्थापना हुई थी तीरवरंद पूरा मिसका छेत्र है और केरल इसका राज्य है नेक्स देखते हैं कि ब्रेक्चो को बचाने के लिए चिपका अंदुल की सुर्वात उत्राखंड के टिहरी गढ़वाल जनपत्से की गई थी जैसे कि मैंने आपको उपर बताया है तो यह क्या कीजिए कि भारत के परमुक वान की सोच संसान एक बार इसको क्या कीजिए कि अभी चैनल पर आप नए है तो जाने से पहले वीडियो को मतलब खतम करने से पहले आप एक बार इसको सब्सक्राइब कर लिए वेल आइकन को प्रेस कर दिजिए नीचे टेलीग्राम का है उसको जोईन कर लिए तैकि नेक्स एपिसोड जैसे ही आएगा आप लोगों के पा सब्सक्राइब का एंचेरी शार संग्रा जो महस कुमार बणवाल की पुस्तक है इसमें हम लोग कर रहे हैं भारत का भूगोल जिसमें से अल्लेटी मैंने पांच पिसोड को अपलोड किया है चाहदा देर का वडियो नहीं होता है आप लोग उसको अगर नहीं देखें तो और मितलब नदियों के जो इंपोर्टेंस है वो क्या-क्या है ठीक है कौन-कौन से प्रसंद एक्जाम में आएंगे और आने की संभावना है और आये हुए है ठीक है उसको देखेंगे हम इसमें ठीक है तो अगर पुछला वीडियो भी मैंने अप्लोड किया जैसे लास्ट व पहला प्रसंद जो है कि किसी नदि के अप वाहित घ्ट्र को क्या करते हैं जो है तो जो है ब्रहपुत्र नदी तिबत के जान जाती है सांग के नाम से जाने जाती है ब्रहम्पुत्र नदी तिबथ भारत यों बंगला देश से होकर के प्रवाहित होती है भागी रती नदी का उद्गम अस्तल कहां है तो यह गोमुख है नेक्स देखते हैं कि लेह जो है सिंदु नदी के किस तटपे अवस्तित है तो ल मंगला देश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है तो मंगला देश में गंगा नदी को पदमा के नाम से जाना जाता है गंगा नदी के तड़ पेस्टी सबसे बड़ा सहर कौन सा है तो गंगा नदी की तड़ पेस्टी सबसे बड़ा जो सहर है वह कानपूर है ओके य सकते हैं जैसे कि सिंधु नदी है तो जम्हु का समीर यह जो पर देखिएगा तो सिंधु नदी में जेलव, जिनाव, रावी, सतलज, यह समनदीयां बेयास यह समनदीयां बेयास यहाँ तरह आपको हैं अगर अगर आप लोग देखिएगा तो फिर ये घागरा नदी है सोन नदी है गंगा नदी इका ट्रिब्योट यहां पर भाक्रान अंगलबांद है तो ऐसे आप लोग इसको क्या कर सकते हैं कि देख सकते हैं अब सांगपो नदी यहीं ब्रह्मपुत्र नदी है जो सांगपो नदी के नाम से झानी जाती है ठिजिक है और उसके बासे फिर वहीं नदी जिलोहट नदी है और दिभांग जो बारत को दो भी वाजिद करती है ओके यहां पे उरिशा में देखिए का तो हीरा कुंड बान रहे कुंड बांध है। महानदी ऊसे कि पर हूं थिक है। यहां पर सरदार सरौबर बांध है उसी का ये ट्रिब्यूटरी है फिर बेतवा नदी है ओके नेक्स देखते हैं यहाँ पे कि अगर नीचे आईएगा थोड़ा सा तो यहाँ पे गोदावरी नदी देखिएगा गोदावरी नदी जो है पच्चिम से पूरब की और भाती है ठीक है नरमदा है जो पूरब से नधी पर है फिर तुम भद्रा जो है वो तुम बंद्रा नदी पर है पेनार नधी है जो आपको तहमीन लाडू के तरह तर्फ पड़ता है त 210 करनाटका के नदी है ठीक है फिर पर है केल में ओके और एक बैगाई नदी है यहाँ पे तो आप लोग इसको देख सकते हैं ठीक है और यह जो मतलब ऐसे करके जो दिया गया है वो नदिया है ठीक है और ऐसे गोला करके दिया गया है तो वो क्या है आपका वो आपका बांध है ठीक है तो इसको एसकीन सॉट ले करके आप लोग इसको बना सकते हैं figure रोडेख सकते हैं समझ चकते हैं हम लोग कोस्षरै करेंगे कि गोदावरी नदी को डक्षिन भारत की गंगा या ब्रिषति गंगा के नाम से भी जाना जाता है ठीक ह्य करिया के मध्य कौन सी नदी प्रभायुत होती है तो प्रभाहित होने वाली नदी मंधाकनी है मंधाकनी नदी किस जल परवा आतमा मुख नदी से संभन्दी थै नेक्स देखते हैं और यहीँ हूगली पर जो है हावडा ब्रीज इसी पर है शाओ जाता है दामोदर नदी चोटा के पठार के पलामुजिले से निकलती है पूर्व की और बहने वाली नदियों में किस में एक निम्नाव वलन यानिके डाउन वर व्रैफिंग के साथ बीब्रंस गाट यानिके रिप्ट वैली का निमाण हुआ है तो दामोदर नदी के निमाण हुआ है उत्र परदे से वम मादयपरिस की राजयों में संजुक्त राज गाट नदी घाटी पर योजना किस नदी पर निम्मित की गई है तो बेतवा नदी पर निमित की गई है next यह आप देखेंगे भारतीय नदी पर्णाली इसका जो इंडियन रीवर सिस्टम जो है वो दो प्रकार की नदीयां अपर पाई जाती है एक में है आपका एक में आपका हिमालगी नदी तंत्र है और दो में जो है आपका ये है प्रायदी पिय नदी तंत्र है हिमालेई नदी तंत्र जो है इसको तीन भागों में बाटा गया है एक में सिंधु नदी तंत्र है गंगा नदी तंत्र और ब्रह्म पुत्र नदी तंत्र है ठीक है और प्राइदी पिय नदी तंत्र को बाटा गया पच्मी घाट से उद्गम होने वाली नदियां और बिंदि यहां का नीचे वाला पोर्शन हो गया तो यह आपका वेस्ट हो गया और यह हो गया आपका इस्ट ठीक है तो पच्छिम घाट की जो यह पच्छिम घाट है ना यहां पे पच्छिम घाट है तो कृष्णा नदी है गोदावरी नदी कावेरी नदी और पेनार नदी है और बि और तापती है ठीक है तो तापती नहीं तापी है ओके नेक्स कोस्चन देखेंगे हम लोग कि भारत की किस नदी पर विशु का सबसे बड़ा उंचा पूल बनाये गया है तो चेनाव नदी पर बनाये गया है नर्मदाय ओम तापती नदीयां समुद में गिरते समय किस सन्रचना का निमार करती है तो जवारनद मुख यानि कि एस्चुरी का निमार करती है ब्रंस घाटी जो है रेट भैली से परवाईत होने वाली दो मुख नदीयां कौन सी है तो नर्मदाय ओम तापती है पच्छिम वाहिनी नदी नर्मदा उत्तर में बिंध्यन परवत अथा दक्षिन में सत्पुड़ा परवत के मद्ध ब्रंस घाटी से ओकर परवाईत होती है अरब सागर में गिरने वाली दो परमुख नदीयां कौन सी है तो नर्मदा और तापती जो नदी है वो अरब सागर में गिरती है सोन तथन नर्मदा का उत्पन उत्वा मस्तल्प किया कहा है तो सोन और नर्मदा जो है वो है अमर कंटक है नर्मदाज नदी किस दिशा की और प्रभाइत होती है तो नर्मदाज जो है वो अमरकंटक से निकलती है और वे पच्छिम दिशा की और प्रभाइत होती है ठीक है ऐसे पच्छिम भूमी बंदित या अंतरवाही नदी कौन सी है तो लूनी नदी है बिहार में त्रिवेणी नहर किस नदी बिहार में निर्मित त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है तो गंड़क नदी से पानी आता है नेक्स देखेंगे कि कपिला नदी किस नदी की सहायक है तो कपिला नदी जो है वो कावेरी की सहायक है नदियों की लंबाई का और रोही क्रम यानि कि सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा तो सबसे बड़ा गोदावरी है लंबाई में, फिर महानदी है, फिर नर्मदा है योँम तापती है, ठीक है गोदावरी जो है वो 14-65 km है, नर्मदा जो है 13-12 km, महानदी जो है वो 891 किलोमेटर और तापती है 724 किलोमेटर दक्षिन भारत की नदियों में किसका जल गरहन जो है सबसे अधीक है तो जल गरहन छेतर जो है गोदावरी का सबसे अधीक है प्रायदीपिय भारत की नदियों में से कौन सी नदी सबसे लंबी नदी है फ्रायद के भारत की नदियों में से गृदावरी नदी सबसे दीखे फ्रायद इपियों उसको बोलते हैं ने कि पैनिसुलर उसको बोलते हैं जो तीन तरप से पानियों से घीळा हुआ हो इधर से अरब सागर है, इधर से बंगाल की खाड़ी है और नीचे हिंद महासागर है ठीक है यह तीन तरब से पानियों से घीरा हुए इसी को फेनिसुलर या फिर हम उसको प्रायद एपिय बोलते हैं तो सबसे बड़ी जो नदी है वो गोदावरी नदी यहां पे है ठीक है हंगारी नदी जो है हगारी नदी किस नदी की सहायक नद करीब में है तो कावेरी नदी ठीक है तमिल नदुव करनाटका के बीचीशी पर विवाद है नेक्स देखते हैं कि कावेरी नदी का उद्गम अस्तल कहां है तो कावेरी नदी ब्रहमगिरी की पहाणियों से उत्पन होती है कावेरी नदी जो है करनाटक केरल तमिल गुदू चेरी राज्यों से होकर प्रवाहित होती है मंदाकनी नदी चौरा बाड़ी ताल नामक जिल से निकलते हैं सदा सोन पर्याग में बास्की गंगा से मिलते हुए आगे बढ़ जाती है मंदाकनी नदी जो है ठीक है आगे देखते हैं भाद की कुछ परमुख नदिया है तो इनकी जो नदी है उसके उद्गम अस्तल है अरब नदी मतलब और नदी संगम अस्तल है ठीक है और सहाइक नदिया कौन कौन से है सिंदू नदी के अगर बात करें हम तो तिबत में मान सरोवर जिल यानि कैलास परवत से निकलती है इसकी जो सागर से संगम अस्तल है क काराची पाकिस्तान के निकर जाकर के ये सागर में मिल जाती है सहाइक नदिया में है कि सतलज ब्यास रावी चिनाव जहिलम सिंगी जासकर गर्वग चू श्योक सिगार गिलगित सतलज नदी की बात करें तो सतलज जो नदी है उमान सरोबल जिल के राकस्ताल जिल से निकलती है और ये मिलती है कहाँ कपूर्थाला के दक्षिन पच्छिम सीरे पर ब्यास नदी में तथा मिठान कोट के निकट सिंधु नदी में जाकर के मिल जाती है सहायक नदियां में सिप्ती वपसा और ब्यास है नेक्स देखेंगे जेलम नदी की बात करें तो कस्मीर के वेरी नाग जरने से निकलती है और त्रीमो के निकट चिनाव नदी में मिल जाती है किसन गंगा लिदार करवेस और पूच में इसकी सहायक नदियां है चेनाव नदी में देखेंगे तो लाहुल में बारा लाचला दर्रे के विप्रित दिशा में चंद्रा प्लस भागा में इसका उद्गम अस्तल है त्रीमू के निकट झेलम नदी में जाकर के मिलती है रावी चंद्रा और भागा जो है इसकी सहायक नदिया है रावी नदी की बात करें तो कांगडा जीले के हिमाचल परदेश में हिमाले के रोहतांग धर्रे से निकलती है जहांग जीले के सीमा पर चिनाव नदी में जाकर के मिल जाती है और चिनाव इसकी सहायक नदिया है ब्यास नदी जो है रोहतांग दरे से निकलती है हरीके के पास सतलज नदी में जाके मिलती है और परवती सैंज तिर्थन और उहुल जो है इसकी सहायक नदिया है गंगा नदी की बात करें तो केदा नाचोटी के उतरे में गोमुक नामा कास्तान से निकलती है गंगोत्री जिसको बोला जाता है ठीक है और ये जो है इसकी जो मिलती है गौालंदों के निकट ब्रहंपुत्र के साथ मिल करके बंगाल की खाडी में जाकर के गिर जाती है इसक जमनोत्री हिमानी से निकलती है इलहाबाद में गंगा नदी में मिलती है और ये जो है गीरी असम चंबल बेतवा के नेवम टॉंस जो है इसकी सहायक नदियां है गोमती नदी की बात करें तो उत्तर पर्दिस के पिली भीद जनपत से निकलती है गाजिपूर के निकट गंगा नदी में मिल जाती है और सई जो मकाई वरना गच्छई चुगा इसकी जो है सहाइक नदिया है घागरा नदी की बात करे तो तिबद के माप चाचुंगो हिमनत से निकलती है छपरा के निकट गंगा में मिल जाती है रापती सारदायों छोटी गंड़क इसकी सहायक नदिया है गंड़क नदी की बात करें तो तीबत नेपाल की सीमा पर धौला गिरी परवद से निकलती है पटना के समिप सोनपुर नदी में मिलती है और काली गंड़क तिरसूली गंगा इसकी सहायक नदिया है नेक्स्ट बात करते हैं हम कोसी नदी की कोसी नदी परवाह की साथ धराओं में से मुक्ष धरा जो है औरून नाम से माउंट एवरेस के पास गोसाई थान चोटी से निकलती है भागलपूर जनपद में काढ़ा गुला के दक्षिन पच्ची में गंगा नदी में जाके मिल जाती है सन कोसी तामू कोसी लिक्चू कोसी उसके बास है तलखू दूद कोसी अरून तामूर कोसी इसकी साहयक नदियां है चंबल नदी की बात करें तो माद परशे में महो के निकट बिंध परवत माला की जना पाव पहाड़ी से निकलती है इटावा की पास जमना नदी में मिल जाती है काली सिंध तिस्ता पारवती बनास्त नेवाज और छिप्रा जो है छिप्रा और दूधी नदी जो इसकी सहायक नदी है ओके बेतवा नदी की बात करें तो राय से जो मद्द परिस के कुम्रा गाउं के निकट मूर की पहाड़ियों से निकलती है चीला बांदा में जमना नदी में जाकर के मिल जाती है और कयार सुनार उर्मिल इसकी सहायक नदिया है सुन नदी की बात करें तो अमर कंटे की पहाड़ियों से निकलती है पटना से पुरु गंगा नदी में मिल जाती है और महा नदी ग गर्गोपत, रिहंद, कांकर और उत्री कोल्ड इसकी सहायक नदियां है दामोदर नदी की बात करें तो छोटा नागपुर की पठार के पलामू से निकलती है फुलका के पास हुगले में जाके मिल जाती है बराकर कुनार जमुनिया इसकी सहायक नदियां है ब्रह्म पुत्र नदी की बात करें तो मान सरोबर जील के निकट चोमाय यूंग डूंग हीम नद से निकलती है गौलंदो के निकट पदमा गंगा नदी में मिल जाती है और दिवांग, लोहित, सुबन सीरी, धन सीरी, कुलसी, मानस, संकोस, धारला, तिस्ता, बुरही, दिहांग और दिशांग इसकी सहायक नदियां है गौदावरी नदी की अगर बात करें हम तो नासिक महाराज के पश्मी घाट में तर्यंबक पहारी से निकलती है मसुली पत्नम जो आंदर प्रदेश में है के निकट बंगाल की खाड़ी में जाकर के मिल जाती है परवरा, पुर्णा, मंजरी, पेन गंगा, वेन गंगा, वर्धा, प्राण हिता, और इंद्रावती, मानेर और सबरी इसकी सहायक नदियां है क्रिष्णा नदि की बात करें तो महा बलेस्वर के पास पच्मी घटी से निकलती है बिजय बढ़ा के निकट बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है तुंग भद्रा, कोयना, घाट परभा, माल परभा, भीमा और दूद गंगा इसकी सहायक नदियां है कावेरी नदि जो है, करनाटक राज में ब्रमगिरी पहाड़ीयों के कुर्ग जिले से निकलती है तमिल नदू में काराकार कोल के उपर मंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है और हेरांगो, हेमवती, सीमला, अरकावती, लक्षमर्तिर्थ, कामविनी, स्वनवती, भवानी, अमरावती और नोयल इसकी सहायक नदियां है नर्मदा नदि जो है मदपदेश में अमरकंटे की पहाड़ीयों से निकलती है भड़ोच में अरब सागर में जाकर के ये मतलब मिल जाती है, सरी गिर जाती है और पुड़नेर, बंजर, सर, तवा, कुंडी, सकर, हीरन, वरना, तीन देसी, अर्रा, देव, गोई, नामोदस और सुमोदविस की सहायक नदियां है अगर तापती नदि की बात करें हम, तो मदप्रेस के बैतुल जनपद में मुल तापती नगट के निकट से निकलती है, खामबात की खाड़ी में गिरती है और पूर्णा, निर्गा, भोरी, पंचरा तथा अनिर जिसकी सहायक नदिया है महा नदि जो है मदप्रेस के रायपो जनपद में सिहावा के निकट से निकलती है, कटक के निकट नरज, नामा का स्थान, प्रकट जूरी तथा बिरूपा नाम की दो धरावों में बढ़कर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है सिवनात, हस्दो, मांड, इब, जोंक, कोयाली, संख, ओंग, तेल, ब्रामड, ब्रामडी, लिलागर, मनियारी, सुरही, अमनेर, इसकी सहायक नदिया है साबर मती नदी का उद्गम अस्तल आरावली परवत राजस्तान से होता है, तता यह आगे बढ़कर खंबात की खड़ी में मिल लाती है नेक्स्ट कोश्चन देखें कि भारत की कौन सी नदी करक रिखा को दो बार काड़ती है, तो माही नदी काड़ती है रादिकांस्ता लोणीये मिर्दैनी की सैलाइन रिवर की सप वहतंत का अंग है तो बंगाल की खाड़ी का अंग है गंगा नदी पनेवित महात्मा गांदी से तूब किस राज में है तो बिहार में इस्तित है, बिहार क्या है तो पता होगा ही माही नदी जो है मद परिश से निकल कर कमबाद की खाड़ी में गिरती है विश्वास घाती नदी की संगया किस नदी को दी जाती है तो हुगली नदी को दी जाती है संकोस नदी किन दो राजियों के मद सीमाज बनाती है तरसन में ओर नाचलरपदेति से बीच सतलज ब्यास रावी चिनाव और जहलम को किस नाम से जाना जाता है तो पुएलम नदी का The couleторы, जहलम नदी का उद ग अस्थान के लिए नक भीनुपाःिञिय नदी से निकाली गई है नदियों के किनारे कुछ परमोक नगर हैं इसे भी प्रस नाथे हैं तु हिसको भी देख लेते हैं तो यह वो शायोरा नाधी के करण पूने जो है मुला मुथा ठीक है चेनई जो है अड़ियार है कुलकत्ता है अगली नदी स्रगमपट्टम कावेरी नदी गौहाटी ब्रहमपुत्र पंडरपूर जो है भीमा उसंगाबाद नर्मदा नेलो जो है पुनेरो तंजावुर जो है कावेरी नदी के तरपे संबलप पूर्ध्य स्भलत, परियारो जोटकमहान ल तापक्ति, इतावा जमुना नदी के तरपे संबलपास बेद्वान न दी परियाग राज गंगावा जमुना नेलो जुदृ परियांगी रखी रती यह जिसको भले आता है विश्नु परियाग है धौली गंगा व अलक नंदा रावत भट्टा चंबल नदी जौन पूर गोमती मंडी जो है ब्यास नदी पे भड़ाओ जो है नर्मदा और पंजी जो है मांडवी बकसर जो है गंगा नदी के तटपे नासिक जो है गोदावरी नदी के तटपे आगे दिख लेते हैं यहाँ पे कि भोनेश्वर जो है माहा नदी के तटपे जबलपूर जो है नर्मदा जो है नर्मदा नदी बलिया जो है गंगा नदी कनौल जो है गंगा नदी लखनौ जो है गोमती नदी युज्यान जो है छिप्रा नदी ठीक है आमदाबाद सावरमती नदी बैंगलोरु जह है ब्रिस भावती नदी हाजिपूर जो है गंडक नदी नेक्स देखते हैं आगरा जो है जमना नदी भागलपूर गंगा नदी धूबरी जो है ब्रह्मपत साची जो है बेतवा बुंगेर गंगा ग्वालियर चंबल, स्री नगर जेलम, मुरादाबाद राम गंगा, तीरुचीदा पली जो है कावेरी, हरिद्वार जो है गंगा और चंबा जो है रावी नदी ठीक है नेक्स देखते हैं कि गांधी नगर जो है और साबरमती नदी के किनारे है नांदेड जो है गदावडी नदी, मदुरई जो है वेगई नदी, हावला जो है हुगली नदी और अजमेर जो है लुनी नदी एक और important fund देखेंगे फतेःपूर, इलहाबाद, कानपूर, वारा नसी, पटना, भागलपूर, अधी, गंगा नदी के तट परिस्तित परमुक नगर है चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं फिर नेक्स अगले एपिसोड में हम लोग जल पर पात और जीलों को करेंगे ठीक है अगर यह वीडियो कैसा लगा अपला comment box में बताइए और नए है तो like कर दी, subscribe कर लिजेगा, वेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा और फि इस में से 6 एपिसोड अल्रेड़ी अपलोड किया जा चुका है आप लोग जाकर के उसको देख सकते हैं playlist में ठीक है चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करना न भूलिएगा और यह इंडियन जोगरफी में आज हम लोग करेंगे वो जल परपात और जीले करेंगे और भी subjects का यह सेम प्रस्ण आते हैं तो यह बहुत ही अच्छी भूक है महिस्कुमार बढ़नवाल की भूक है तो इसी के हम लोग कर रहे हैं इसे इंपोर्टेंट प्रस्णों को देखते हैं तो आज का जो टॉपी के हम लोगों का वो जल पर पात और जीले हैं यानि कि वाटर फॉल्स ए सबसे बड़ी क्रित्रिम जील कौन सी है तो गोबिन सागर जील है जो भारत की सबसे बड़ी क्रित्रिम जील है देखेंगे कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है तो सामबर जील है दूद सागर जल परपात पच्मी घाट में गोवा और करणाटा की सीमा पर मांडू नदी में इस जीत है ठीक है नेक्स यहां पर देखेंगे कि यह देख लिए कि दूद सागा जल परपात पच्पी घाट में गोवा और करनाटा की सीमा पर मांडवी नदी पर इस्थित है यहां पर देखेंगे भारत की सबसे उंचे जल परपात जो है वह कौन-कौन से है उसकी उचाई कितनी है मीटर में उचाई दिया गया है और अवस्तिती उसकी कहा है मतलब राज कौन सा राज है इस जगह पे वह इस्थित है तो पहला जो है वह कूची कल है 455 मीटर उसकी उचाई है सीमोगा या करनाटका में इसकी अवस्तिती है बारेही पानी जो है 399 मीटर इसकी उचाई है मयूर भंज जो है तीन सो दस मीटर उचाई है और करनाटक या गोवा में इसकी मतलब यह अवस्तिती जो है करनाटक और गोवा में और यहीं दूज सागर है जो आप लोगों देखी होगी चैन्य एक्सप्रेस ठीक है तो चैने एक्सप्रेस में जिस मतलब वो सागर को दिखा जो जिस पर रेलवे घुजर रही है ठीक है वहीं दूद सागर उसी में आप लोग उसको देख सकते हैं ठीक है मीन मुट्टी जो है 300 मिटर इसकी उचाई है और यह जो छेत्र है वायनार या केरल में है बरकाना जो है 269 मिटर उसकाई है सीमोगा कर्नाढका में है जोग यह महात्मा गांधी 235 मिटर है सीमोगा कर्नाढका में है खंडाहर जो Communist करह सुनदर魚 उडिसा में है 545 nhा जो है 219 मिटर है नेलौर या आंध्र परद्च में है कुने 200 मिटर है उसकी और यह डोनार महराष्ट में है। चोलीय 183 मीटर उचाई है और ये जो है चंबल में पढ़ता है। परदा है। नेक्स संदय है किहल नवोंहोंदर है किलाज मेरे करनाटका वरटा। कपिल धारा 30 मिटर इसकी उचाई है नर्मदा मदपदेश में पड़ता है काकोलत जो है 50 मिटर उचाई है और काकोलत बिहार में इसकी मतलब यह पड़ता है नेक्स देखेंगे यहाँ पे की धुआधार जल परपात मदपदेश के जबलपूर में किस नदी पर इस्तित है तो नर्मदा नदी पर इस्तित है वसुधारा जल परपात किस नदी पर इस्तित है तो अलकननदा नदी पर इस्तित है पुलीकर जिल भारत के दो राजियों आं जो है वो हो संम्मदित राजifice जैसे की बेंबिनार जील जो है वह चिलका उडिसा में राज्रास्थान में पूली कठ है तमीजिट देख इं हैं सामभर जो है वह राजस्तान में है डिम्डवाना जो है राजस्तान में राकस्ताल उत्राखंड में में बढ़ाता है पिर्यार केरल में बढ़ता है कि सूरज हार्याना में है जैसंबन्द जह राजस्तान में तेलंग्त लंघोनार बोड़िया से झिल्स अम्नहर प्रसम छाय नहरे। Islands टॉपीक है जल संसादन सीचाई यौम नहरे तो देखते हैं इसकों कौन से थे भारत में जल संसाधन के स्ट कौन कौन से भारत में जल संसाधन के जो वाटर समस्तान है भारत के किस राज में सिचाई जो है सर्वाधिक नल्कूपो द्वरा होती है तो उत्तर नेश्ट देखें कि छेटफल की दिश्टी से शिर्ष तीन तलाब सिंचित राज़ों को करमसा कौन से हैं तो तमिल नाडु आंध प्रदेश हैं भारत की नहर परणाली की संकल्पना किस ने प्रस्तूत की थी तो दिंशा जे दस्तूर ने प्रस्तूत की थी भारत में वाले 5 राजियों का ज़ी क्रम क्या है राजास्तान है पंजाब है मेर्ठ पर्दूस है किसे संबंदित 3 ने कि चल संबर जो है विकास के लाब क्या है विपत्याय में ब्रेदी हैं जल भराव में कमी और मिर्दा की लंता का हरास कृसि उत्पादन और लुर्पदक्ता में वरीधी ठीक है नेक्स्ट है कि बनाउं की कटाई में कमी जी मनश्थर में सुधर रोजगार में सम्रिधी ये ब्रिधी ठीक है एक नेक्स नहर वेवस्ता भारत में कौन सी है तो गंग नहर यहानि गंग नहर का नहान और सट से निकलती यह子 नहरं कि सीचाई परिउजणाओula . परियोजना ठीक है भात के सिचाई परियोजनाओं के प्रकार में हम देखेंगे कि लगूप सिचाई परियोजना में कौन-कौन से है तो इस सिचाई परियोजना कंदगत 2000 हेक्टियर से कम छेत्र की सिचाई होती है इसके अंतरगत कुवा नलकूप डीजल पॉंप सेट सिचाई के बढ़ते महतों को देखते गए वर्स 2006 सचाल्ट लगू सिचाई योजना को वर्स 2010 में रास्टी कर दिया गया नेग्सदके देखते हैं कि मध्यम सिचाई पर्योजना क्या है तो मध्यम सिचाई पर्योजना में इस सिचाई के पर्योजना का अंत्रगत 2000 से 10,000 हेक्टियर तक की छेत्रों की सिचाई होती है इनमें नहरी सिचाई पर्मोग है क्यों की छोटी नहरों को इसी वर्ग में रखा जाता है चा सिचाई की पूर्टी होती है आगे देखेंगे कि भायत में सिचाई का मुख श्रोत नलकूप है इसके पस्चात सरवादिक सिचाई नहरों और तलाबों के द्वारा की जाती है अब यहां पर देखेंगे कि नदी घाटी परियोजना यानि कि मल्टीपल पर्पस रीवर वैली जो प्रजेक्ट है उच्छे संबंधित प्रसनों के यहां पर हम लोग देखेंगे तो पहला प्रसना की भाख्रा नांगल बांध का निर्मान किस नदी पर हुआ है तो 17 नदी सबसे पुराना जल सक्ती जो है हाइड्रो पावर के अंद्र कौन सा है उत्पादन के अंद्र सिस्मुंद्रम है तो व्षनु है प्रयोजना की आ दो राजियो में इस्तित है तो यह आंध्र पंद सागर राजया परियोजना जो है उडिशा चंदी सागर बांद किस राज में इस्तित है तो राजस्तान में है तिगरी बांद जो है उतरा खड़ में किस नदी पर निर्मित किया गया तो भागी रती नदी पर किया गया है दामोदर घाटी निगम की अस्तापना किस वर्स हुई तो वर्स उनिस्सों और तालिस में हुई आगे दिखेंगे कि सतलज नदी पर बनाए गए हिमाचल बांध का मुख उदेश भाकडा बांध में आने वाली तलचट मिट्टी को रोकना था ठीक है भारत में पर्थम जल बिदुत सन्यंद हाइड्रो पावर प्लांड की अस्तापना की गई थी तो दारजी लिंग में की गई थी नेक्स देखें कि भारत की नदियों पर इसित पर्मुक परियोजना है कौन-कौन सी है तो एक में है इधर नदी दिया हुआ और दूसरे तरह परियोजना है दी गई तो सतलज नदी परियोजना जो है भाकडा नंगल यानिकि गोविन सागर बांध नाथपा जहाकरी यह सब परियोजना है जो है सतलज नदी पर है जहलम नदी पर किसन गंगा और तुलगुल परियोजना है चेनाओ नदी की बात कहें तो सलाल बांध दुलहस्ती यानिकि असकनी बांध वगलिहार परियोजना है रावी नदी पर थीन बांध चेमेरा परियोजना है ब्यास नदी पे पोंग वहरी के बांध है गंगा नदी पे टिगरी बांध जो भागी रती में है और फरक्का बांध है यवना नदी जो है उस पे लखवर ब्यासी बांध है राम गंगा जो है राम गंगा नदी पे काला गड़ बांध और राम गंगा पर्योजना है घागरा नदी तिरवेनी के पास पुर सिप्यू अधि यहां पर चंबल सिफ्य आगे ईखते हैं कि यहां पर चंबल नदी पर जो सिंबर मातव जांड ऑम सहागिज वांदृ पहँरी में सिचाही बरास बांड अधि न पंचेत हील तिलैया कुनार अयर वर गमो बांद और मैथान है गोदावरी न अधि You अधिकट करे Ḋजरां नीकत बांध है सταनों, स्रीशेमाल बांड तंग्भध्र है मलण-प propulsion निकत तंग्भंधरा बांध है सब्सक्राइब फिए 35 परियोजना भात नेपाल की संजुक्तुक्रम यह उत्रा-खंडिंगए पिथोड़ा गडजिले में काली नदी पर निर्मित की जाएगी आगे देखते हैं यहां पर कि भारत एवं उसके परोशी देशों के बीच परमुख नदी समझाते कौन-कौन से हुए है तो सार्दा जो मतलब सार्दा जो महाकाली संदी है वो नेपाल में नेपाल से संबंद समझ्याता 1966 में संद्रा गआ गया है मैं नेपाल में और नेपाल में गठीयर बाहरत बंगलादेश संद्रों नदी संत्र Sam जेलम नदी आता है चिनाव रावी ब्यास सतु जो इनकी सहायक नदियां आती है तो यह जो संबंदित है पाकिस्तान से संबंदित है और सिंदु नदी जल तंदर के साथ है कि हम संतोस जनक उप्योग के लिए सिंदु नदी जल 1960 का समझाता किया गया था प्रस्निया पे तो नेपाल के माद 1996 में होई थी तेतूगू गंगा परियोजना किस राजि किन राजियों की संजुकत परियोजना है तो तमील णाड़ू आंध्र परजस्ता करनाथा किस संजुकत परियोजना है मयूराक्षी परियोजना किस राज में इसीत है तो पच्छिम बंगला में है कलपोंग जल बिदूत परियोजना कहा वस्ती तो अंडबाने उमनिको बार द्यूप सम्मूँ में है ज्वाहरलाल नहरूब ने बहुदेशिय नदी घाटी परियोजनाओं कि आधनिक भारत के मंदिर की संग्यादी है अलमाटी बांध जो है वो किस नदी पने में था है तो अलमाटी बांध किस नदी पर है भारत का सबसे पुराना जल बिदू टेस्टेशन कौन सा है तो सिद्रपुंग असम में है यहां पर यह है कि भातिय राष्ट यह जल परियोजना नदियों को जोड़ने के लिए कौन-कौन से मतलब बनाएगा है तो फोसी में चीप परियोजना अभी बर्तमान में चल रहा है ठीक है गंडक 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 गंगा सार्दा जमना महानादी कोदावरी केन बेतवा ठीक है केन बेतवा पारतापी नर्मदा उसके बाद से है बेदती वर्धा और कोशी को घागरा से घागरा को जमना से गंग ठीक है इसको जोड़ने के लिए मतलब यह परियोजना चल रही है next देखेंगे हम कि किशन गंगा परियोजना किस राज में इस्तित है तो किशन गंगा परियोजना जो है वो जम्मु कास्मीर राज में इस्तित है मेजा बांध राजास्थनका निमान किस नदी पर हुआ तो वोठाई नदी पहुए है बगली हार पन-विदोध पर योजना कि इसराज में इस जन्मु का स्मीर में इस जित है परियोजन से महत्दी यह कर कि राज परियोजना stronger परियोजना कि संर्जुक्त मुण्यवत्रण संचन की सहायक का त्याक्षिक सबसे बढ़ी था नदिख़व्धीव का बढ़िवार लाजियों के महिल ऑड़ 125 यहां पर देखेंगे बिभीन राजियों के मद का वेरी जल का भी भाजन कितना किया गया है करम संख्या एक है तो राज जो है ता मिलनाडू और जल की मात्रा जो है वह 419 यह टीमसी में किया करनाटक में 270 टीमसी ठीक है और पुदुचेरी में 0.7 टीमसी का यहां पर मतलब करना và Thousand million cubic okay next Dexyliquij question यहांपे कि fact देखेंगे कि dalamail again jamalaya के जो नदिया हिमालय के निर्मानाद से पूर्व से ही प्रवाईथ होती है उन्हें परवर्वर्ती नदिया ठीक है जो हिमालाय के नरिमार से पूर्व से ही वह तहीं वह से पुरवर्ती नदिया कहते आ है ठीक है चलिए तो आज के एपिसोड में इतना ही मिलते हैं हम अगले एपिसोड में करेंगे और किसी के बारे में भी हम लोग नेक्स वीडियो में देखेंगे तो कैसा लगा आप लोगों को एपिसोड कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और अच्छा लगा है तो आ इतना सारा सपोर्ट करने के लिए है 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 लो दोस्तों स्वागत है आपका जीए साइक्व एजुक्रेशन के यूटूब चैनल पे एंडिसार संग्रा का आज हम लोग करेंगे जो इंडियन जोग्रफी इंडियन जोग्रफी में और भी सारे एपिसोड को अपलोड किये जा चुके है जिसका आप लोग लिंक के थरू या फिर इस चैनल में जाईए और आप लोग उसको देख सकते हैं और वहां पे आपको बहुत सारा और भी सब्चेक्ट्स के वहां पे वीडियो आपको मिल जाएंगे अगर आप लोग इस चैनल पे नहे है तो चैनल को सब्सक सिद्ध होगी ठीक है तो यह हम आज करेंगे इंडिन जोग्राफी में जैव विवित्ता यानि कि बायो डाइवर्सिटी और हाँ एक चीज़ और टेली ग्राम लिंक जो मिल लाएगा आपको नीचे वहां जरूर जोइन कर लिए को वहां पे कोई भी अपटेट होगा सबसे पहले आपको मिल लाएगी चलिए शुरू करते हैं इंडिन जोग्राफी में आज का यह टॉपिक सांदार टॉपिक है इससे प्रसंद पूशे जाते हैं तो जैव विवित्ता इसका नाम है इनकी बायो डाइवर्सिटी ठीक है और यहां देखते हैं मैप के थूरू देखे है वुक है आप लोगों के पास तो और भी अच्छी बात है और चलिए फिर आप लोगों ने स्किंसोट ले लिया होगा फिर मैं देखता हूं इसको इससे इंपोर्टेंट क्यों कौन-कौन से यहां पर जैब एक सो छे जो राष्ट्य उद्यान है उसके बारे में लोग दे करें तो सिटी फोरेश्ट अली जिसको बोला जाता है दाचिगम है और किस्तवार है हिमाचल पर्देश की बात करें तो ब्रिहद हिमाला इंदर कीला खीर गंगा, पीन घाटी, सिम बाला बरा, उत्राखंड की बात करें तो जीम कारबेट, गंगोत्री है, गोविंद पसु विहार है, नंदा देबी है, राजा जी है, फूलो की घाटी, यानि कि फ्लावर्स वैली है, और साइलेंट वैली जो आएगी, फूलो की घाटी ये हरी यान, हम उपर से हीं देखते हुए चल रहे हैं, तो हरी जाना गैगेंगे तो कालेश वर है, इह राजसन की बात करें, है कि अगर भिहार में तो भिहार में यहीं है बालमिकी नगर है बालमे इलगे नगर में पाड़ता है यह बिहार में ऑके एकिए मेगहलगरम में तो बालमिक पक्रम है नाजर Bonus की बातпа करें तो डिब्रु सेकवा स्विच्व्ट है काजिरंग की बात नाम governo की इटांकी है मनिपूर में 2 है काबोल लाम जाओ और सिरोधी है फिर अगर तिरपुरा की बात करें तो तिरपुरा में 2 है क्लाउडेड लेपड है और यह जो है विसोन है वो कहां का राजकी यह पश्ण हो है तो वो है आपको उत्राखंड का ठीक है नेक्स देखते हैं तिरपुरा में हैं क्लावडेड लेपड है विसोन है मनिपूर में प्लों को मैं बताया कि काईबुल और लाम जाओ है सिरोहरी है मिजोरब में मुरलेन है फोवंग पूई निला परवत है और हाँ ये क्लावडेड लेपड जो राजकी ये पसु है रवेंगे ये आड़ा याई वो उत्राखण का नहीं है वह है वह आपका मेगालय का थिए तो एक बार आप उस वह पितला कर दो theoreं कर लिजिएगा मैंने घल्ति से बता दिया कि उत्राकर कंड का तो ऊत्रा-कंड नहीं है उत्रा-कंड का है ईलान मस्क घु है वह है वहां का ठीक है और यह जो clouded leopard है वो मेघाले का है ठीक है next देखते हैं कि पच्छी मंगाल में 6 है तो बक्सा है पच्छी मंगाल में 6 राष्ट्योध्यान है बक्सा गोरुमारा नियोरा वैली नियोरा वैली सिंगा लेला सुन्दरवन और जल्लापारा औरिशा की बात करें हम तो औरिशा में बीतर करनी का सिमली पाल है जारकंड में एक ही है बेतला है मर्द परदेश में अगर बात करें तो मर्द परदेश में आपका टोटल दस है तो कौन-कौन सा है मर्द परदेश में दस है तो बांधोगर है फोसिल है काना है मादाव है पे नवे गाव है फिर ओड़िशा में दो है वितरकनी का और मगरमच के लिए सबसे उपजुक्त मानी जाती है अगर मच वहां पर पाये जाते हैं तो वीतरकनीका है और सिम्ली पाल है ठीक है 36 गड़ की अगर बात करें हम 36 गड़ में 3 है इंद्रावती है जो कुट्रू के नाम से भी कुट्रू में पड़ता है और कांगेरगाटी है और गुरुगासीदास मतलब टाइगररिजर भी है और ये पूछा जाता है 36 गड़ में है करनाटक की बात करें तो करनाटक में 5 है करनाटक में 5 है कौन-कौन से है तो अंसी है बांदीपूर है बनेर गटा है कुदेर मुख है और राजीव गांधी जो डनागर होल ठीक है उसी को डनागर होल के भी नाम से जाना जाता है अगर हम बात करें आंदर परदेश की तो कि अ में पड़ता है मुधु मलाई है मुगुर्ति है केरल में 6 है अन्ना मुडी है इरावी कुलं में मथिक मथिक 14 में फारावी कुलं में पराम Use कुलं में पेरियार है साईलेंट वैली यानिकि स Literally है अंधमान और दमन en cinco when में in total 9 है तो लेंप बेल है गलाथिया है महात्मा गांदी मेरीन है मद्द वटन द्वीप है मांट हेरियट है उत्री वटन द्वीप है रानी जहांसी मैदान सैंडल पीक और साउथ वटन द्वीप है बहुत अच्छा पॉइंट देखते हैं कि बिलुप्त हो रहे हैं जीवों तथा पापन कहा इसी थे तो कोलकत्ता में स्थीत है का जी रंगर राष्टी उद्यान जो असम है किसके लिए परस्थ है तो एक सिंग वाले गेंड़े के लिए महात्मा गांधी मरीन राष्टी उद्यान किस राज में अवस्तित है तो अंडबान और निकोबार्ट द्विप समू में इस्तित है जिवास्म जो होता है जिसको फॉसिल्स बोलते हैं अंग्रेजी में नेशनल पर्क अवस्तित कहा है जिवास्म नेशनल पाक जो वास्ती थे वो मंडला मद्ध परदेश में है यसे प्रसंत पुछे जाते हैं नेकेट कि कानहा राष्ट्रीय उद्यान कि के लिए परसीद है Dus कि कानहा कहाँ में है वो कि 돼 के लिए तो रोयल बंहला टाइगर के लिए परसीद himself वरस 1974 में अस्थापित नाम दफा जो राश्ट्रीय उद्यान किस चिले में सीत है तो उन्हाचल परसीद беспIGHT बांधीपूर जो है राष्टियों उद्यान करनाटा का परवर्वर्थी इतनाम किया। ठीक है नेक्स देखते हैं और सबसे बड़ा कौन सा भैस राष्टेऊ उध्यान तो वह आता है हैमिस हैमिस का नाम आता है हमिस कहांप Korean है तो असम में जैक, नेक्स देखते हैं ही है ओ है है आपका लद्दा को दाफ है जो नेशनल पARS ठीकर और जो सबसे पुराना जो है वहीं सबसे पुराना या सबसे पहला जो था सबसे पहला होगा है जीम-कार्वेट राश्य उद्यान कहाँ पर उधर खन में रंध्म भौर वन यह जिव बिहार जो है वो किस राज में स्थित है तो वो इस दित है आपको डाजस्तान में we नेक्स है ठीज्ट यहाँ पर देखते हैं कि वन दीज्व अव्यारन ने जो wildlife century है ठीक है कौन-कौन से राज में कौन-कौन सा और उसको देखेंगे तो आंध पलिस में को रिंगा को लेरू पुलीकट नागारजुन सागर स्री सेलम प्राण हीता किनेर सानी बिहार में है बरेला जिल बरतमान विसलिम अली जुमा सानी पक्षी बिहार ये वीपीसी में पिछली बार पूशा गया था तो देख लिजेगा भीम बांद गौतम बुद्ध कावर जील और उसकी पास से कैमूर और वालमिकी विक्रम सीला डूंगा डॉल्फिन चंडिगड़ में सुखना जील है 34 गड़ में अचानक मार सीता नदी गोवा में भगवान महवीर मुल्लेम के नाम से भी जाना है गुजरात में ग्रेट इंडियन वस्टर्ड गीर कचकी खाड़ी मौरीन नल सुरोबर नरायन सुरोबर जिदमें चिंकारा के लिए है पूर्णा जंगली गद्ध यानि की वाइल्ड अस के लिए भी है हिमाच्रपशिश में चंद्रताल, पॉंक्डेम, झील, रेणुका है जम्यकसुमीर में चांग, ठाल, सीत्थ, होकेशर, मरुवस्तन, उसके बाद से होकेशर, उसके बाद सुरीन सर, मान सर, ज्हारखण में है, डलमा, गौतम, डालमा है गौतम बुद, हजारी बाग, पारसनाथ, पलामू, तोप चंची, करनाटक में बात करते हैं तो डांडेली, घाडप्रभा, चिंचोली, तालकावेरी, केरल में थडेकर, इदुक्की, नयार, परांबिकुलम, मालाबार, पेरियार, वैनार और कुमारा कौं नेक्स देखते हैं कि मद्यपरज में है बोरी, गांधी सागर, गाड़ाष्टिय चंबल, पन्ना, ताता पानी, सोन, घडियाल, माराष्ट में है फनसाड, बोर, कलसुबाई, हरिस चंदरगाट, मेलगाट, नागजीरा, पक्छी, पेन गंगा, उम्रेद, करहांडला, ओरिश राजास्तान में है माउंट अबू, सरिस्का, जौहर सागर, राष्टिय चंबल, वन विहार, तमिल नाड़ो में है कोराई कनाल, निल्लाई, पॉइंट कैलीमर, पुलिकट जील, सत्यमंगलम, कलककड, इंदरा गांधी, जो अन्ना मलाई है, और वेदांग थल, उत्तरपर प्रदिस लगाएगा नाकी विहार, ठीक है, वैसे पटना नामी है, तो पटना सहर है, पटना का विहार की राजधानी है, पटना तो बुद्द्य देगा, तो वो कहां है, तो लगाएगा उत्तरपरदिस, दिल्ली है तो असोला भाती, इंदरा प्रिजा दरस्नी थोरांट लाग है, सिक्कीम में किताम और पांको लखा है, त्रिपुरा में गुम्टी सोबाही जाला है, नागालें में फाकीम है, उत्राकण में केदारनाथ है, भारत का पर्थम गिद परजनन केंद जो है वो पिंजोर हरियाना में जर्की दूसरा, राज भटकावा के लिए परसीद है, इसे क्योला देऊ घंप खना पक्षी विहार के नाम से भी जाना जाता है, नेक्स देखते हैं कि संजुक्त राष्ट महासाभा ने किस वर्स को, किस को जैव बिवित्ता का दसक गोशित किया है, तो वर्स 2011 से वर्स 2020 तक को संजुक्त राष्ट महासाभ ने जैव विवित्ता दसक गोशित किया है बांदावगर राष्ट्रिय उद्यान जो मद्य परजिस के अस्थापना किस वर्स हुई थी तो वर्स 1968 में हुई थी एक मात्र अवियारन यानि की सैंक्चुरी है जो जहां कास्मीरी टैग कस्मीरी टैग कस्मीरी स्टैग पाय जात जाता है तो साइलेंट वैली राष्ट्रिय उद्यान केरल में पाया जाता है मुदु मलाई पक्षिप मुदु मलाई पसु विहार किन दो राज्यों की सीमा पेशित है करनाटक और केरल के दोनों के सीमा पेशित है केरल पेरियार राष्ट्रिय उद्यान हाथी अभ्यारन के लिए जाना जाता है विस्व का एक मत्र विःथियान जो है मनिपुर में यहां पर देख लिए तेने राश्टिय बिग्वान दिवस जो है वो 28 परवरी को मना जाता है विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को विश्व जल दिवस 22 मार्च को उसके बाद से विश्व जो मौसम विज्ञान दिवस है वो 23 मार्च को अर्थावर दिवस जो होता है वो मार्च का अंतिम सनिवार होता है विश्व स्वास दिवस 7 अप् विश्व जय विविता दिवस 22 माई को विश्व मुक्ती दिवस जो है 31 माई को सोरी तंबाकु मुक्ती दिवस है विश्व नहीं है तंबाकु मुक्ती दिवस है 31 माई को और विश्व पर्यावरन दिवस जो है वो 5 जुन को पर्यावरन दिवस से तो 22 इतंबर को γिःट्टी वह नक्टूबर संजुक्थ राश्टीवाश 24 अक्टूबर विश्व production दिए 10 दिसवर माना उधिकार पयाँ, यह नेक्स देखते हैं कि गर्म पानी आभ यह किस राज में इस्तित है तो असंतित है दिफू में मतलब असंतित है क्वागा किस फसु की बिलुप्त यानि के एक्स्टिंग्ट पर जाती है तो जेबरा की डॉक्टर सलीम अली राष्टिये पक्षी बिग्यानी के रुप में परसीद है कंचन जंगा राष्टिये जो पार्क है जो सिक्की में है किस वर्च अस्तापित किया गया तो वर्च उनिस असतात्तर में फरसीद गीरवन किस राज में सित है तो गुजरात में गीरवन एसियाई सेर यानि असियाटिक लाइन के लिए प्राकृतिक परियावास नेच्टरल हैबिटेट्स है भारतिये प्राणी सर्वेक्षन यानि कि जो लोजिकल सर्वे अफ इंडिया का मुक्यालने कहां है तो कुलकत्ता में सित है नेक्स देखते है कि हीम तेंदुवा यानि कि स्नो लेपड भारत में कहां पाय जाता है तो सिक्की में पाय जाता है उत्तरपरदेस का नल सरोबर पक्षी विहार किस राज में सीथ है तो गुजरात में युनेसको द्वारा भारत के कितने जयो मंडल आरक्षी चेत्रों को मन्यतन परदान की गई है तो 11 गुजरात के कच्छ के रन में किस्तिस्टीसिया कि सबसे घास के माइदान को किस नाम से जाता है भालत में जयुमंडल आरक्षित यानि कि बायो एसफेर्स रिजर्व चेत्रों की संक्या कितनी है तो अठ्छारा है बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि राज्टी ये बाग संदक्षन प्राधिकर्ण यानकी एंटी सी ए वर्स 1973 में हुई थी जिसका उद्देश बागों का सरवांगिन संदक्षन करना है नेक्स देखते हैं यहां पे हम देखें कि भारत के 18 जयो मंडली आरक्षी ठेत्र कौन-कौन से है तो इसका अस्थापना देख लेंगे और राज में देख लेंगे जन्दादेवी 1988 में उत्राकंड में है 1988 नौकरिक में घाल है 1989 जो है मन्नार की खड़ी तमिल नाडू 1989 जो है वो सुंदरवन पच्छिम मंगाल 1989 में मानस असम 1989 में ग्रेट निकोबार जो है अंडमान निकोबार में है सिमलेपाल है उडिशा में 29टल में डिब्रु सेंखवा एं शम में 1299 month दिभांग की ख्रिक कर में ग्रेटर कचकरण जो गुजरात में है 2009 में कोल्ड डेजर्ट है हीमाचल पर्देश में है और 2010 में जो रिजर्ब किया गया था वो सेशा चलम पहाड़ी जो आंध्र पर्देश में है नेक्स देखते हैं कि जयव मंडला रख्षिक छेतर नंदा देवी किस राज में सित है तो उत्राकण में सित है भारत के किस राज या किन्दसासित परदिश में विविद समुदरी पेन पौतित तथा जनतों के संदक्षित करने के लिए जयव आरुक छेतर इनके बायोस्पे कि बाग आरक्षी चेतर निवालमी की टाइगर डिजर परियोजना किस राज से संबंदित था पच्मी चंपारंद यानि बिहार से संबंदित है रामसर समझोते कंदगत भारत के 37 आधर भूमी यानि कि वेट लेंड जो चेतर है वेट लेंड एरिया है उसको किया गया कब रामसर की द्वारा ता है आंधके बुल स राज सि जो राज्जी एक दर दर दिया उरेंड रामसरा पहलनद मतलब रामसरा आधर भूमीच्टर का नाम दिया गया है तो अंधर परस में को मएलासंब में दीपोर जिल रेंडू का है पोश्व कयो सबसेठीए चानडर टाल आदरभूमी है मदबद इसमें भोज आदरभूमी है मनिपुर में लोक्टक आदरभूमी है औरशा में चिलका जिल है और वीतरकनिका मैंगरोव है यह मैंने वहाँ जब पढ़ा रा था मैं इन्वेरोमेंट एंड इकोलोजी का जो लेक्चर है उसमें भी आपको यह सब मिलनाडू में पॉइंट कैली मेरे है तिरपूरा में रुद्रसागर जील है उत्रपरस में अपर गंगा नदी नवाव गज नवाव गंज पक्षी अभियारन्य पारवती आगरा पक्षी अभियारन्य समसपूर पक्षी अभियारन्य सांडी पक्षी अभियारन्य सरसाई नवार जील समन पक्षी अभयारन है अगर बात करें पक्षी मंगाल में तो सबसे बड़ा पुर्वी कुलकता आदर भूमी है और सुन्दरवन है नेक्स देखते हैं कि गुजरात में नल सोरवर पक्षी अभयारन है और महराश्ट में नंदूर महम देशवर है और छेतफल के दिशे सबसे बड़ा जव मंडल आरशित छेत मननार की खाड़ी हम सबसे छोटा डिब्रो से अखवा यानि की असम में है आप क्या किजेगा इसको एक बार एक बार लिखने की कोशिच किजेगा याद हो जागा बार बार किजेगा तभी होगा नहीं तो नहीं याद होगा भारत में पचास बाग आरशित छेत्रों की अवस्तित यानि कि टाइगा रिजर छेत्र जो है उसको दिया गया है तो असम में है काजी रंगा मानसना वेरी और रांग और नाचल परशिच में नाम दफ़ा पक्के या पकुई और काल लांग है काम लांग है आंधर सागर स्री सेलम है तेलंगाना में कावर है अमरावाद है बिहार में बालमिकी है और उसके पासे चतिस गड़ में इंद्रावती अचानक मार उदंती सीतान दिया जारकण में पलामू है करनाटक में बांदिपूर नागरोल भद्राद अंदेली अंसी विलिगीर रंगनाथ में पेरियार, परंबी कुलम है, मिजोरह में डंपा है, अगर बात करें मद्ध पदेश की तो टाइगर एस्टेट जो है वो बांदोगड है, सत्पुड़ा है, काना है, पन्ना है, पेंच है, संजय है, संजय है, डूबडी है, माराश में मेलगाट, पेंच, तदोबा, अंध सेरी सहयात्री बोर नाग जीरा राजास्तार में रंथम बोर सरिस्का मुकुंद्रा हेल्स उत्रपरिस में दूदवा फिली भीत अवनगड तमिल नाड़ों में बात करें इंद्रा गांधी उसके बाद से तालकड मुदून थ्रेई अन्ना मलाई मुदू मलाई सत्यमंगलम उ परियोजना का यहां पे नाम दिया गया है प्रारम बर्स दिया गया और विसेस बिंदू कौन-कौन से है उसके बारे में यहां पे दिया गया है तो देखते हैं यहां पे तो सबसे पहले है बाग परियोजना जो है 1973 में प्रारम बर्स हुआ था यह प्रारम हुआ था और ब गुर्टू का कानपस्वों के दी जाने मेले डाई कुलो फेनौक नामक दवा है या दवा अपरती बंदित है अगर बात करें हम तो गीर सिंग पर्योजना जो है 1973 में इसका अस्थापना किया गया था यह जो मतलब प्रारम बर सी 1973 था गीर अभेरान में केंद सरकार के सायोग से प्रारम किया गया गुजरात के जुनागर जिले में 1412 वर किलोमेटर छेतर में इस्तित्या उद्यान अब एक मात ऐसा उद्यान है जहां एसियाटिक लाइन पाए जाते हैं एसी आई सिर पाए जातर इसको बबबर सीर के नाम से भी जाना जाता है हाथी परियोजना जो 1992 1992 में इसकी प्रारम भर्ष की गई थी और और जो यह है हाथी परियोजना 1992 में किन सरकारदर 17 दिसम 1992 को जारकन के सिंभूम जीने से प्रारम की गई भारत के परमुक हाथी संदक्षित छेतर जो है वो परियार अभियारने केरल मानस अभियारने मकाजी रंगा राष्ट्य उ जो है वो उत्राखन और बात कर हम कस्तूरी मिर्ग पर योजना की तो इसका प्रारम बर्ष चाज़ाOb मिरिग हिमाला चिमाचल परदेश की चंबा घाटी से लेकर सिक्किमता के हिमाली चेत्रों में पाए जाते हैं। अस्तन धारियों में से एक हैं। गडियाल परजनन परियोजना जो है 1975 में भारत सरकार ने संजुक्त राष्ट विकास कारिकरम की सहायता से वर्स 1975 से उर्षया सहिया परियोजना परारम की। परियोजना का अभिस्तार कुकरैल यानिक लखनाव उत्तरपरदेश राजस्तान मध्यपरदेश महरास्ट अंडमान अंसम बिहार वर नागालन में भी किया गया है। चलिए आज के लेक्चर में इतना ही और नेक्स इसी के एपिसोड में मिलेंगे आप वाहतन यानिक ड्रेनल सिस्टम ऑफ इंडिया को ले करके और उसको देखेंगे और इसके पहले वाला जो वीडियो आपने इंडियन जोग्राफिका नहीं देखा है और वर्ल्ड जोग्र लगेगा आप लाइक कर दीजिएगा और अपनी सुझाओ दे दीजिएगा और कैसा लगा लेक्चर भी बताइएगा ताकि हम फिर नेक्स वीडियो आपनों के लिए जल्दी लेबल करवाएं और हां और इसको अपने दोस्तों के पास सेर कर दीजिए और बहुत बहुत धन निवादा अपनों का